हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Doubtnut पे। मेरा नाम है विवेक, विवेक सिंह, और हम हैं आपके मैथ्स के भैया जो कि आपको मैथमेटिक्स पढ़ाएंगे। तो बेसिकली हम आज लेके क्या आए हैं आपके लिए, आपके लिए हम लेके आए हैं one of the important chapter, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चैप्टर जिसका नाम है Introduction to Trigonometry। ठीक है, तो ये जो आज चैप्टर हम पढ़ा रहे हैं इसका हम संपूर्णतः मतलब कंप्लीट रिवीजन करवाएंगे, या फिर बोल सकते हो वन शॉट में इसको आपको दिया जाएगा, एक लेक्चर में पूरा पूरा चैप्टर समझाया जाएगा आपको। ठीक है, तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक बार जरूर लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं चैप्टर। और सबसे पहले बात करते हैं कि चैप्टर में है क्या क्या, चैप्टर के अंदर क्या क्या कंटेंट है, कि हम क्या क्या पढ़ाएंगे आपको। ठीक है, तो बेसिकली ये जो चैप्टर आपका है Introduction to Trigonometry, इसमें तीन टॉपिक्स इंक्लूड होते हैं, जिसमें पहला टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, दूसरा है specific angles, trigonometric ratios of some specific angles, and last topic होता है आपका ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज। बच्चे यही चैप्टर क्यों लेके आए, क्वेश्चन आप पूछोगे, बिल्कुल पूछोगे, हमें पता है। देखो यही चैप्टर हम इसलिए पढ़ा रहे हैं कि one of the important chapters है पूरी के पूरे बोर्ड्स एग्जाम्स के लिए, चाहे आप हाफ ईयरली एग्जाम ले लो अपने, चाहे आप अपने बोर्ड के एग्जाम ले लो, कम से कम कुछ भी नहीं तो 8 से 12 मार्क्स के क्वेश्चंस इसमें 12 मार्क्स की वेटेज होती है, मार्क्स। ठीक है, अब ये हम बात कर रहे हैं टोटल की, जब बोर्ड में आता है ये, जब ये बोर्ड्स में आता है, फाइनल एग्जाम होते हैं ना, तब जाके 8 से 12 मार्क्स के इसमें से क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, 12 मार्क्स के क्वेश्चंस बनते हैं। अब लगा लो हाफ ईयरली एग्जाम चल रहा है, तो हाफ ईयरली एग्जाम में क्या ही वेटेज होगी इसकी, मतलब लगा लो दुगना, ठीक है, दुगना के आसपास होगा, मतलब 16 के आसपास 16 मार्क्स की वेटेज अकेला ये चैप्टर रखेगा आपका। ठीक है, तो आप लोगों को पता लग गया है कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है ये चैप्टर, इसलिए हम इसकी रिवीजन या फिर वन शॉट आपके लिए लेके आए हैं। ठीक है, तो चलो आओ स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से पहले। देखो बच्चे, इंट्रोडक्शन में सबसे पहले आपको बताना क्या चाहेंगे, देखो ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हो तो आप लोगों को पहले तो ये पता होना चाहिए कि ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री वर्ड का मतलब क्या होता है। बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री वर्ड तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, जो कि होता क्या क्या है। देखो ट्राई का मतलब होता है ट्राई, ट्राई आपने पढ़ा होगा, ट्राई, ट्राई का मतलब क्या होता है, थ्री। ठीक है, ट्रायो नाम से आपने सुना होगा, ट्रायो सुना होगा, इंडियन क्रिकेट्स में तीन ट्रायो होते हैं, आ, तीन दोस्तों का ग्रुप को हम ट्राई बोलते हैं, ट्रायो बोलते हैं। ठीक है, तो ट्राई का मतलब होता है थ्री।
ठीक है, उसके बाद गॉन का मतलब क्या होता है, साइड, और मैट्री जिसे हम मैट्रॉन से रिप्रेजेंट करते हैं उसका मतलब होता है मेजरमेंट। ठीक है, मतलब, मतलब कि ये तीन साइड वाली फिगर की मेजरमेंट और उसके बारे में स्टडी करना, वो हमें ट्रिग्नोमेट्री बताती है। अब तीन साइड वाली फिगर क्या होती है, ये क्वेश्चन रेज होता है यहाँ पे। अब जो तीन साइड वाली आपकी फिगर होती है वो बेसिकली ट्राइंगल ही होता है। वो बेसिकली क्या होता है, वो ट्राइंगल होता है। और ट्रिग्नोमेट्री बेसिकली डील्स करता है स्टडी ऑफ अ ट्राइंगल। और ट्राइंगल में भी अगर स्पेसिफिकली बोलो, ट्राइंगल में भी अगर स्पेसिफिकली बोलो तो राइट एंगल ट्राइंगल की स्टडी करना, ठीक है, राइट एंगल ट्राइंगल की। अब राइट एंगल ट्राइंगल ही क्यों, इसके पे क्वेश्चन आता है। और राइट एंगल ट्राइंगल होता क्या है, ये भी क्वेश्चन रेज होता है। देखो ये तो मेरे ख्याल से हर बच्चे जानता होगा, हर बच्चे को पता होगा कि राइट एंगल ट्राइंगल होता क्या है। ठीक है, ये राइट एंगल ट्राइंगल नहीं है, ये राइट एंगल ट्राइंगल नहीं है। राइट एंगल ट्राइंगल अभी हम यहाँ पे बना के दिखाएंगे। ऐसा होता है आपका राइट एंगल ट्राइंगल, जिसमें एक एंगल क्या होता है, 90 डिग्री का होता है। ठीक है, इस चीज की हम स्टडी करते हैं। अब राइट एंगल से आपको क्या फॉर्म होता है, दी सीधे चीजें क्या क्लिक होनी चाहिए, राइट एंगल से आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए कि राइट एंगल ट्राइंगल तो हमने पढ़ा है, एट्थ क्लास में पढ़ा है, नाइन्थ क्लास में पढ़ा है और सेवन्थ क्लास में भी पढ़ा होगा, कुछ कुछ बच्चों ने सेवन्थ क्लास में भी पढ़ा होगा। तो राइट एंगल ट्राइंगल से one of the famous famous आपकी आइडेंटिटी होती है या फिर प्रॉपर्टी होती है राइट एंगल ट्राइंगल की, जिसे हम क्या बोलते हैं, पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं। जिसे हम क्या बोलते हैं, पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं। तो वो भी आप लोगों को पता होनी चाहिए, नो डाउट आगे भी हम बताएंगे कि क्या होती है पाइथागोरस थ्योरम। बेसिकली होती है कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का स्क्वायर प्लस में सबसे बड़ी वाली साइड जिसे हम हाइपोटेन्यूस बोलते हैं, जो कि एच से रिप्रेजेंट की जाती है। ठीक है, ये आपका पाइथागोरस थ्योरम होता है। ठीक है, ये हमने बता दिया कि भाई, अ, बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री किस में डील करता है, क्या होता है, कैसे निकलता है, किसकी स्टडी होती है और कौन से ट्रायंगल की स्टडी होती है, और ट्रायंगल भी कौन सा ट्रायंगल और ट्रायंगल में भी राइट एंगल ट्रायंगल में कौन सी प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट होती है, सब कुछ बता दिया। अब बात कर लेते हैं जरा थोड़ा सा आगे और आते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ट्रायंगल चैप्टर में। और ट्रायंगल चैप्टर में हम बात करते हैं कि भाई ट्रायंगल चैप्टर का यूज क्या होता है, राइट एंगल ट्रायंगल का यूज क्या है। बच्चे देखो ऐसा है, आप बैठे हो कुतुब मीनार पे या कुतुब मीनार को ऑब्जर्व कर रहे हो नीचे से, तो आप उसकी लेंथ निकाल सकते हो, आप अपना डिस्टेंस निकाल सकते हो कितने कुतुब मीनार से कितनी दूरी पे हो। तो इस बेसिक पर्पस के लिए आप ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर सकते हो। एक और यूज होता है, बहुत सारे यूजेस हैं, बस हमें जो अभी फिलहाल अभी कुछ कुछ बेसिक आप लोग समझ पाओगे वो हम बता देते हैं। एक तो कुतुब मीनार का हो गया और एक हो गया, अ, शिप्स को लाइट दिखाने में, ठीक है, शिप्स का डिस्टेंस पता करने में, जो बेसिकली शिप्स, शिप्स कौन सी, जहाज, पानी वाला जहाज।
कौन सा? ये पानी वाला जहाज। और यहाँ पे लाइट हाउस होता है। लाइट हाउस क्या दिखाता है भाई? लाइट दिखाता है जहाजों को, ठीक है। ये फिलहाल हमने जो बनाया है ये जहाज मान लो, ठीक है, ड्राइंग थोड़ी थोड़ी कच्ची है तो ये जहाज है हमारे फिलहाल अभी, ठीक है। ये जहाज को आ, भाई लाइट दिखाता है तो लाइट से पता लग जाता है कि भाई लाइट हाउस कितनी दूर है। लाइट हाउस क्या होता है सभी को पता होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। चलो, और उसके बाद एक और अब टेक्निकल टर्म्स में बात करते हैं। ये तो सिंपल सा समझाने का मतलब था कि कैसे होता है। अब टेक्निकल टर्म्स में अगर बात करें तो देखो ऐसा है, एक बच्चा है, हमने यहाँ पे कोई सा भी बच्चा उठा लो, आप अपने हिसाब से कोई सा भी बच्चा उठा लो। ये बच्चा है, ये क्या कर रहा है, ये आईफिल टावर को ऑब्जर्व कर रहा है। यहाँ पे एक और बच्चा है, आईफिल टावर को ऑब्जर्व कर रहा है। ऑब्जर्व करने पे क्या-क्या चीजें होती हैं भाई, डिस्टेंस निकलता है, हाइट निकलती है, और ये लाइन ऑफ साइट होती है। ये जो आई से टेढ़ी की तरफ देख रहे हो ना आप, मैंने बोला यहाँ मेरे लाइट लगी है, मैं इस लाइट को ऑब्जर्व कर रहा हूं, तो आंखों की जो रेज ऐसे जा रही है उसे बोला जाता है लाइट ऑफ साइट, ठीक है, लाइट ऑफ साइट। ये होता है एंगल ऑफ एलिवेशन। आंखों के बिल्कुल सामने क्या बनेगा, सामने क्या बनेगा, हॉरिजॉन्टल लाइन बनेगी बिल्कुल, और हॉरिजॉन्टल लाइन और लाइन ऑफ साइट से क्या बनता है, एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। अब यहां पे दो एंगल बनते हैं, एक तो जब नीचे से कोई ऊपर की तरफ ऑब्जर्व करता है वो होता है एंगल ऑफ एलिवेशन, और जब ऊपर से नीचे की तरफ ऑब्जर्व करता है उसे बोलते हैं angle of depression. Angle of elevation नीचे से ऊपर की तरफ ऑब्जर्व करना, एंगल ऑफ डिप्रेशन ऊपर से नीचे की तरफ ऑब्जर्व करना, ठीक है। ये था आपका ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक यूज। अब बात करते हैं आपकी राइट एंगल ट्राइंगल की, जो कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज में आपका डिफाइंड होता है, ये trigonometric ratios. But trigonometric ratios बताने से पहले हम थोड़ा सा आपको कुछ इलेबोरेट करना चाहेंगे, थोड़ा सा राइट एंगल ट्राइंगल के बारे में समझाना चाहेंगे। देखो ऐसा होता है, ये होता है आपका राइट एंगल ट्राइंगल। अच्छा, यहां पे हम ना नोटेशन जो ले रहे हैं वो ए बी सी डी ले रहे हैं, तो घबराना नहीं, आप पी क्यू आर भी ले सकते हो, एम एन ओ भी ले सकते हो, ठीक है। यहां पे हमने बोला बी एंगल क्या है, ये बी एंगल है हमारा 90 डिग्री का। तो पाइथागोरस थ्योरम आप लोगों को पता है, एक शॉर्ट फॉर्म में हमने बता दी, बट अगर लंबे फॉर्म में बताएं, सिंपल सा यहां बताएं, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है कि जो लॉन्गेस्ट साइड होती है, मतलब ए सी का स्क्वायर, वो किसके बराबर होता है, वो होता है ए बी का स्क्वायर प्लस में बी सी का स्क्वायर। इसका रिक्वायरमेंट पड़ेगा, इसलिए हम ये फिर से बता रहे हैं, इस चीज की रिक्वायरमेंट पड़ती है, ठीक है। जिसको नहीं पता पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, ये रही आपकी पाइथागोरस थ्योरम। अब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज बनते हैं, कैसे बनते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, कैसे बने? देखो अगर हम सिर्फ इस राइट एंगल ट्रायंगल की बात करें ना, इसमें क्या है, तीन साइड्स हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होती हैं, राइट एंगल ट्रायंगल्स की रेशियोज से बनती हैं। कैसे? देखो यहां पे हम बोल सकते हैं कि भाई ए बी बाय ए सी, ठीक है, ऐसे ही बी सी बाय ए सी, ठीक है, और ऐसे ही बोल सकते हैं A B by A B by B C.
ठीक है, ऐसे ही इनके रेसिप्रोकल्स होंगे। ऐसे ही क्या होंगे इनके रेसिप्रोकल्स, मतलब ए सी बाय ए बी, ठीक है, A C by B C and B C by A B. तो ये कुछ रेशोज बनते हैं राइट एंगल ट्राइंगल में। रेशोज बने भाई, तीन साइड्स हैं तो छह रेशोज बनेंगी, तीन ये और तीन ये। ये कुछ रेशोज बनती हैं, इसी को हम डिफाइन करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज से। इसी को हम किससे डिफाइन करते हैं? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो से डिफाइन करते हैं। ठीक है, ये होता है, ऐसे बनती हैं, इस तरीके से आपकी बनती हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। कोई बच्चा पूछे कि भाई ये साइन थीटा कहां से आया, कैसे लॉजिक लगाया, किसने लॉजिक लगाया और क्यों लॉजिक लगाया कि हम sine theta, cos theta, tan theta, cosecant theta, cot theta and secant theta बनाएं, वो लॉजिक इसी वजह से लगाया। यहां पे अगर राइट एंगल ट्रायंगल को देखो तो यहां पे अगर हम रेशो रेशो बात कर रहे हैं, रेशो का मतलब क्या होता है? रेशो का मतलब होता है कंपैरिजन। भाई ये ए बी को बी ए सी के साथ कंपेयर किया, बी सी को A C, A B, B C and इनके रेसिप्रोकल्स, तो इन्हें बोला जाता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज और इनके नाम दे दिए गए थे जैसे साइन, कॉस, टैन, और आपको बताए जाएंगे कैसे नाम दिए थे। अब यहां पे इंपॉर्टेंट चीज एक और आती है आपकी, जो कि यहां फिगर में आप देख पा रहे होगे, होता क्या है, देखो जो सबसे लंबी साइड होती है उसे हम हाइपोटेनस बोलते हैं। ठीक है, अब यहां से एक और चीज इंपॉर्टेंट आती है, वो क्या होती है, अब सुनना ध्यान से। ठीक है, जो कि क्या होता है, देखो अगर एंगल ये कंसिडर किया जाएगा, मैंने यहां पे नोटेशन डाल दी ए बी सी, जहां पे एंगल बी कितना है 90 डिग्री का है, एंगल बी कितना है 90 डिग्री का है। ठीक है, ये एंगल सी क्या है, एंगल सी के रेस्पेक्ट में हम अगर बात करें तो ये क्या है, एंगल सी के अपोजिट साइड है। एंगल सी के क्या है, अपोजिट साइड। इसे हम या तो अपोजिट साइड बोलते हैं या फिर परपेंडिकुलर बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, अपोजिट साइड या फिर परपेंडिकुलर बोला जाएगा एंगल सी के रेस्पेक्ट में। याद रखना एंगल सी के रेस्पेक्ट में। सिमिलरली ये एडजेसेंट टू दिस साइड, इस एंगल के एडजेसेंट जो साइड होगी उसे बोला जाता है एडजेसेंट साइड्स या फिर बेस, या फिर क्या बोला जाएगा, बेस बोला जाएगा। ये ध्यान रखने वाली बात है। और साइड बाय साइड अगर मैं एक और दूसरा ट्रायंगल बना दूं यहां पे, फॉर एग्जांपल मैंने एक और दूसरा ट्रायंगल बनाया, नाम वही रखा, एबीसी ट्रायंगल रखा, सेम चीज रखी है, बट अब की बार हम स्टडी एंगल सी को नहीं कर रहे, यहां हम किसकी स्टडी कर रहे थे, एंगल सी की स्टडी कर रहे थे, बट अब यहां पे हम स्टडी कर रहे हैं एंगल ए की। किसकी स्टडी कर रहे हैं, ए की स्टडी कर रहे हैं। याद रखना बच्चों ये तो सेम रहेगा, लॉन्गेस्ट साइड को एच ही बोला जाता है, तो ये तो एच है। ठीक है, एच क्या है आप लोगों को अच्छी तरह पता है, डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अब यहां पे अगर एंगल ए है तो यहां एंगल सी था, एंगल सी से जस्ट एडजेसेंट, उसको क्या बोलते हैं, एडजेसेंट साइड, और बोलते हैं बेस। तो यहां से एंगल ए के जस्ट एडजेसेंट साइड होगी ए बी और इसे बोला जाएगा बेस।
इसे क्या बोला जाएगा? इसे बोला जाएगा बेस। एंड अगर ये बेस हो गई, ये हाइपोटेनस हो गई, तो ये क्या निकली? बीसी क्या निकली भाई? एंगल ए के अपोजिट वाली साइड। अपोजिट मतलब, अपोजिट मतलब परपेंडिकुलर, अपोजिट मतलब परपेंडिकुलर, ठीक है। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब आती हैं आपकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। जैसा कि हमने बताया कि भाई राइट एंगल ट्रायंगल की रेशियोज को डिफाइन कर दिया, अब कैसे डिफाइन किया वो समझो। अब यहां पे अगर हम बात करें, जैसा कि हम बता रहे थे, फिगर दोबारा से बनाते हैं क्योंकि थोड़ा सा जरूरत पड़ेगी, इस चीज को आप समझ लेना, ठीक है। अब यहां पे हम बोल रहे हैं ये है एंगल ए, बी, आप पी क्यू आर भी ले सकते हो, जरूरी नहीं है कि हम A B C A B C बार बार ले रहे हैं, आप P Q R X Y Z notation कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है। जरूरी नहीं है कि एंगल बी को 90 पुट करो, कुछ भी एंगल पुट कर सकते हो, ठीक है। तो देखो ऐसा होता है, सबसे पहले आया हमारा साइन ऑफ एंगल ए। ये साइन ए का मतलब होता है साइन इंटू ए नहीं, साइन ए का मतलब ये नहीं होता साइन इंटू ए, इसका मतलब होता है साइन ऑफ एंगल ए, ठीक है, साइन ऑफ एंगल ए। तो ये होता क्या है, अब अगर एंगल ए की यहां पे बात हो रही है, ये है आपका एंगल ए। तो जैसा कि अभी अभी हमने डिस्कस किया है, एंगल ए के अकॉर्डिंग बेस क्या होगा, बेस होगा ये वाली साइड, और परपेंडिकुलर क्या होगा, ये होगा परपेंडिकुलर, ये क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो साइन क्या होता है, साइन होता है आपका perpendicular by H, P by H, P मतलब परपेंडिकुलर, एच मतलब हाइपोटेनस। पी कहां है, पी है आपका बीसी, पी क्या है बीसी, अपॉन में एच, एच क्या है एसी ही रहेगा, ठीक है। ये चीजें याद रखने वाली हैं, अब याद कैसे करोगे वो भी समझाएंगे। अच्छा, साइन के बाद आते हैं cos, cos of angle A, और कॉस ऑफ एंगल ए बोला जाता है base by H, B by H, जिसे हम क्या बोलते हैं बेस। फिलहाल हमारे इस ट्राइंगल में क्या है ए बी, बेस क्या है ए बी, तो ये हो जाता है ए बी बाय ए सी। और ऐसे ही tan of angle A, tangent of angle A, जिसे क्या बोला जाता है perpendicular by base, P by B, perpendicular है बी सी एंड बेस है ए बी, क्या हो जाएगा B C by B C by A B. ये तीन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं जो कि बेसिकली आप लोगों को पता होनी चाहिए, sine of angle A, cosecant, cos of angle A and tan of angle A, ये तीन मेजर हैं। अच्छा, होती तो छह है, मेजर मेजर क्या क्या बोल रहे हैं हम, देखो छह होती हैं, नो डाउट छह होती हैं, छह हमने बताई भी है कि कैसे होती हैं, ये तीन होती हैं। अब ये जो नेक्स्ट थ्री होती है ना, वो क्या होती हैं, इसके रेसिप्रोकल्स होते हैं। इसके क्या होते हैं, रेसिप्रोकल्स, मतलब, मतलब कि ये अगर हम बात कर रहे हैं sine of angle A P by H है, तो आपका अगला जो होगा वो होगा कॉसिकेंट ऑफ एंगल ए, ठीक है। Cosecant of angle A sine का क्या होगा, रेसिप्रोकल, तो इसको हम इस तरीके से लिखते हैं one by sine of angle A, जिसे हम बोलते हैं H by P, इसको क्या बोला जाता है, H by P. Similarly secant of angle A वो क्या होता है, वो होता है one by cos of angle A, जिसे हम बोलते हैं क्या, H by B. And cot of angle A वो क्या होता है, वो होता है one by tan of angle A, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे बोलते हैं बी बाय पी। देखो यही चीज हमने बताई थी, क्या बताया था भाई, साइन क्या होता है, पी बाय एच होता है, तो कॉसिकेंट क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल एच बाय पी, है ना। उसके बाद कॉस क्या बताया था, बी बाय एच बताया था, सीकेंट में क्या हो जाएगा, एच बाय बी। देख रहे हो उल्टा हो गया, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन गया, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन गया। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है, न्यूमरेटर चेंज हो जाए डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर चेंज हो जाए न्यूमरेटर में, ठीक है। उसके बाद tan P by B, cot क्या हो गया, कॉट हो गया बी बाय पी के बराबर, ठीक है। ये चीज होती है। अच्छा, अब ये इतना कॉम्प्लिकेटेड हो गया कि याद कैसे करें, ये इतना कॉम्प्लिकेटेड हो गया कि हम इसे याद कैसे करें। तो याद करने का भी एक छोटा सा मंत्र होता है। मंत्र उच्चारण क्या होता है, मंत्र बोल लो, फ्रेज बोल लो, मैक्सिमम बच्चे फ्रेज बोलते हैं, आप लोगों को समझना चाहो मंत्र बोल लो या फ्रेज, जो आप पे डिपेंड करता है, जो आपको अच्छा लगता है वो इसको बोल सकते हो। होता क्या है मंत्र, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। सिंपल से एक लाइन है, एक स्टेटमेंट है। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। टोटल कितने वर्ड्स हैं इसमें, नाइन वर्ड्स हैं, और नाइन वर्ड्स में भी हमें सिर्फ ध्यान देना है पहले वर्ड पे, सिर्फ और सिर्फ पहले वर्ड पे। मतलब, मतलब की समझाते हैं, सुनना। देखो पंडित का पी, बद्री का बी, थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करते हैं, बी पंडित बद्री प्रसाद का पी। अब हर हर बोले, ठीक है। उसके बाद क्या था, उसके बाद था सोना चांदी तोले, सोना चांदी तोले मतलब साइन ऑफ एंगल थीटा है पी बाय एच के बराबर, कॉस ऑफ एंगल थीटा है बी बाय एच के बराबर, टैन ऑफ एंगल थीटा है पी बाय बी के बराबर। याद हो गया? ये तरीका है सिंपल सा याद करने का। जिस बच्चे को अब तक याद नहीं हुए हैं वो सिंपल सा ये फ्रेज याद कर ले, जब पेपर में बैठेगा तो ये चीज तो या, ये स्टेटमेंट तो अपने आप याद हो जाएगी। सिंपल पंडित, पंडित का तो ये तो पता ही होगा ना कि भाई वर्ड पंडित कहां से स्टार्ट होता है, वर्ड बद्री कहां से स्टार्ट होता है, वर्ड हर कहां से स्टार्ट होता है, चांदी तोला सोना तो सभी को पता होगा कि भाई कैसे स्टार्ट होता है, कौन से वर्ड से स्टार्ट होता है। तो मतलब sine theta P by H, cos theta B by H, tan theta P by B, ये मेरे ख्याल से सभी को पता लग गया होगा। अब इन्हीं के रेसिप्रोकल्स क्या होते हैं, इन्हीं के रेसिप्रोकल्स होते हैं cosecant theta, cosecant theta sine का रेसिप्रोकल मतलब एच बाई पी, उसके बाद कॉस का रेसिप्रोकल होता है सीकेंट थीटा, वो होता है H by B, and tan का रेसिप्रोकल होता है कॉट थीटा और वो होता है बी बाय पी। ठीक है, इजी पीजी। ठीक है, ये तरीका होता है सिंपल याद करने का, देख लो ध्यान से।
ठीक है, देख लो ध्यान से। फिर एक और चीज बताते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चंस पे जाएंगे। जैसे कि हमने बताया है कि वन शॉट रिवीजन है। बच्चे याद रखना, अगर क्लास अच्छी लग रही है, बढ़िया मजा आ रहा है क्लास में, तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अच्छा आगे, ये तो आपका फ्रेज था, ये था आपका तरीका याद करने का। अब एक छोटी सी चीज और आती है यहाँ पे, इंपॉर्टेंट चीज होती है। देखो ऐसा होता है, अभी कुछ बच्चों ने शायद ऑब्जर्व भी किया होगा कि अगर हम tan थीटा की बात करें या tan ऑफ थीटा, अच्छा देखो यहाँ पे कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होगी कि सर या भैया, सर बोल लो भैया बोलो, देखो आ, देखो ऐसा होता है, आप भैया बोलोगे मच मोर कनेक्टेड होता है, ठीक है। प्रॉब्लम्स है पूछो, बिल्कुल पूछो, कोई दिक्कत नहीं, कमेंट्स करो, दबा के कमेंट्स करो, दबा के कमेंट्स करो, हम हर एक कमेंट पढ़ेंगे, जो जेन्युइन कमेंट होगा उसका रिप्लाई भी होगा, ठीक है। आपके सॉल्यूशंस, आपके डाउट्स, हर चीज का रिप्लाई मारा जाएगा, ठीक है। चलो सबसे पहले बात करते हैं tan थीटा। अच्छा थीटा और एंगल ए की बात कर रहे थे। एंगल ए स्पेसिफिकली एक एंगल को डिनोट करता है, बट थीटा आपका डिनोट करता है, भाई ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। अब ये और ये का मतलब यहाँ पे इमेजिनरी फिगर थी हमारी ये वाली, इसकी बात कर रहे हैं। ये वाला एंगल भी हो सकता है थीटा, ये वाला भी एंगल हो सकता है। अब अगर ये होगा तो परपेंडिकुलर ये होगा, अगर एंगल ये होगा तो उसका परपेंडिकुलर ये होगा। तो एक जिसे बोलते हैं ना जनरल नोटेशन, जिसे जैसे हम बोलते हैं क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स आपका स्वागत है आपकी क्लास में, तो यहां पे हम हर बच्चे को क्या कर रहे हैं, डिनोट कर रहे हैं, हर बच्चे को क्या बोल रहे हैं, हर बच्चे को आ, बुला रहे हैं जो दसवीं क्लास में है, स्पेसिफिकली दसवीं क्लास में है, ठीक है। तो ऐसे नहीं बोलते हैं राम, रिंकू, मोहम्मद अली आ जाओ आ जाओ, ऐसे नहीं, बल्कि जब यहां पे ऐसा बोला जा रहा है कि टैन ऑफ एंगल थीटा का मतलब है कि सभी क्लास दस के बच्चे का स्वागत है, ऐसा वाला नोटेशन है टैन थीटा। अच्छा चलो मुद्दे की बात बताते हैं। मुद्दे की बात क्या बता रहे थे हम यहाँ पे, टैन ऑफ थीटा क्या होता है, वो होता है परपेंडिकुलर बाय बेस। क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस होता है। तो अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मैं h से डिवाइड करूं, मतलब p by h divided by b by h, तो कुछ याद आया आपको कि यार p by h सर आपने बताया था कि भैया आपने बताया था p by h बताया था साइन, हाँ बिल्कुल साइन बताया था, बिल्कुल याद है अच्छे से। तो मतलब sine theta by cos theta, मतलब जो tan थीटा होता है ना उसको हम sine theta by cos theta भी लिख सकते हैं। आई बात समझ में? tan थीटा को क्या लिख सकते हैं, sine theta by cos theta. Similarly similarly अगर tan को हमने लिख दिया है तो कॉट की भी बारी आती है। तो कॉट को कैसे लिख सकते हैं, तो कॉट क्या होता है एक्चुअल में, साइन tan का रेसिप्रोकल, तो वन बाय tan थीटा, और ये क्या बनेगा, ये बनेगा b by p, b by p बनेगा। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, अब अच्छे से देखना, इसको लिख सकते हैं p बाय एच अपॉन में b by h, base by h divided by p by एच, तो इसको लिख सकते हैं cos theta by sine theta. तो यहां से आपने फिर दो चीजें सीखी। क्या चीजें सीखी कि भाई tan theta can be written as sine theta by cos theta and cot theta can be written as cos theta by sine theta. ये फिर से आपका एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपका बेसिकली आगे यूज होने वाला है। ठीक है, पहले चीजें बता रहे हैं ताकि ये ना बताओ कि भैया भैया ये तो आपने बताया नहीं, ये तो गलत बात कर दी आपने। ठीक है, क्लियर है? चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब लेके आए हैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन। अच्छा, इतनी चीजें हमने रेशियोज, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज के बारे में बताई है ना, कि भाई ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होती हैं, उनका जन्म कहां से हुआ है, बनी क्यों वो, ठीक है, साइन थीटा क्या होता है, कॉस थीटा क्या होता है, टैन थीटा क्या होता है, उनके रेसिप्रोकल्स क्या होते हैं, सब चीजों के बारे में धीरे धीरे बताते चले गए। तो क्वेश्चंस भी करना थोड़ा सा जरूरी हो जाता है। तो क्वेश्चंस पे आते हैं, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, अब यहां पे जो क्वेश्चन लेके आए हैं वो सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन लेके आए हैं। ठीक है, पहले थोड़ा सा बेसिक डिस्कशन, फिर उसके बाद क्वेश्चंस, बेसिक डिस्कशन फिर क्वेश्चंस। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क के तौर पे भी दिए जाएंगे, क्लास में ही दे दिए जाएंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है in a triangle ABC right angle triangle at B, मतलब एक ट्राइंगल है जो कि एबीसी ट्राइंगल है, तो यहां पे मैंने ट्राइंगल बना लिया, ऐसे करके ट्राइंगल बना लिया। अब हमें बोला है कि एंगल बी है वो है 90 डिग्री। अच्छा, ये तो हमें गिवन है, ये हमें क्या है, गिवन है, तो तीसरी साइड क्या हो जाएगी भाई, एंगल सी, ये हमें बी पता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे हमें बोला है कि राइट एंगल बी पे है और tan of angle A given है, कितना, टैन ऑफ एंगल ए है वन बाय रूट थ्री, कितना है, वन बाय रूट थ्री। हमें क्या फाइंड करना है, वैल्यू फाइंड करनी है। ये है फर्स्ट पार्ट, ये है सेकंड पार्ट, दोनों पार्ट सॉल्व करने हैं, सॉल्व करके दिखाएंगे। ठीक है, तो यहां से अगर टैन ए गिवन है तो पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि टैन ऑफ एंगल ए होता क्या है। अभी फॉर्मूला समझाया था पंडित बद्री प्रसाद, हर हर बोले सोना चांदी तोले। तो टैन ऑफ एंगल ए क्या होता है, वो होता है पी बाय बी, मतलब परपेंडिकुलर बाय बेस। अगर एंगल ए की बात हो रही है यहां पे, एंगल ए कहां है, एंगल ए यहां पे, तो परपेंडिकुलर क्या होगा इस केस में, बीसी। परपेंडिकुलर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा बीसी, और बेस क्या होगा, बेस होगा इसके एडजेसेंट वाला साइड जो कि है एबी, जो कि क्या है एबी। मतलब हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखी है रेशियो इसकी जो कि ये है वन बाय रूट थ्री। ठीक है, अब यहां से हम ये बोल सकते हैं, ये एग्जैक्ट वैल्यू तो नहीं बोल सकते, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बोल सकते, बट हाँ ये हम बोल सकते हैं जो बीसी है वो है वन, वो क्या है वन, और जो एबी है वो कितना है, वो है रूट थ्री। अब बच्चों यहां पे आप लोग अपने पेपर में वन और रूट थ्री नहीं लिखेंगे, यहां रेशियो का मतलब होता है कि कुछ ना कुछ चीजें कैंसिल आउट हुई हैं। फॉर एग्जाम्पल ये हो सकता था, इसकी वैल्यू हो सकती बीसी की एक्चुअल वैल्यू हो सकती थी टू और एबी की एक्चुअल वैल्यू हो सकती थी टू रूट थ्री। ठीक है, तो यहां पे ये जो कॉमन चीज है ना, ये कैंसिल आउट हो जाती है जब हम कंपैरिजन या फिर रेशियो या फिर प्रोपोर्शन करते हैं। तो यहां पे आप लोग लिखोगे वन वाई, ठीक है, रूट थ्री वाई, ठीक है, या x भी लिख सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको x लिखना है x भी लिख लो, y लिखना है y भी लिख लो। तो यहां से क्या लिखा जाएगा, यहां से लिखा जाएगा वन एक्स, ठीक है, तो x लिख दो सिंपल, और यहां से क्या लिखा जाएगा रूट थ्री एक्स, यहां से क्या लिखा जाएगा रूट थ्री एक्स। अब यहां पे अगर हम फिगर में दिखाएं कि कौन सी चीज क्या है, तो ये है आपकी रूट थ्री एक्स, आजा भाई लिख जा, रूट थ्री एक्स, और ये है एक्स। क्या नहीं गिवन है, देखो राइट एंगल ट्रायंगल में होती है तीन साइड्स, दो साइड्स हमें पता है, ए सी हमें निकालना है। अच्छा निकाल क्यों रहे हैं, देखो निकाल इसलिए रहे हैं क्योंकि हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालनी है, साइन कॉस साइन कॉस निकालना है। तो साइन कॉस के लिए भाई तीनों साइड्स तो चाहिए, एच तो चाहिए, सबसे लंबी साइड ए सी तो चाहिए। ए सी कैसे आएगी, by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem. और मेरे ख्याल से पाइथागोरस थ्योरम अभी अभी बता के हम हटे हैं कि एसी का square is equal to A B का स्क्वायर प्लस में ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो यहां से हम ए सी निकाल सकते हैं, जी बिल्कुल निकाल सकते हैं, रूट थ्री एक्स का स्क्वायर और बी सी का एक्स का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा, यहां से हम ए सी निकाल सकते हैं, आपका कितना हो जाएगा टू एक्स के बराबर, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स के बराबर। तो हमारे पास एक ऐसा ट्राइंगल आ गया, राइट एंगल ट्राइंगल, जिसमें हमें सारी की सारी फिगर्स, सारे के सारी मेजरमेंट्स पता हैं। तो ये हमने यहां पे लिख लिया और आपका काम फिर अब हो जाएगा आसान, अब काम बन जाएगा आसान। एंगल बी है ये, ठीक है, ए कहां है, ए है ये और सी है ये, ठीक है। मेजरमेंट लिख लेते हैं कि क्या क्या गिवन थी भाई। ए बी हमें पता था root three x, B C हमें पता है एक्स और ये पता है टू एक्स। टू एक्स कैसे आया, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। इस थ्योरम पाइथागोरस थ्योरम का यूज किया भाई, ए बी का स्क्वायर करेंगे तो ए बी कितना हो जाएगा three x square, root three का स्क्वायर करते हैं तो क्या आता है थ्री एक्स स्क्वायर, इसका करेंगे तो कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा three x square plus x square four x square, और फोर एक्स स्क्वायर का रूट करेंगे तो कितना आ जाएगा टू एक्स, ठीक है। तो ये सारी साइड्स आ गई। अब पहला पार्ट की बारी, तो पहला पार्ट क्या था हमारी स्क्रीन पर, पहला पार्ट था कि sine of angle A, first sine of angle A into में cos of angle C plus में cos of angle A into में साइन ऑफ एंगल सी। यही था क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन देख लो, sine A C A C, A C A C, okay. तो वैल्यू निकाल लेते हैं, वैल्यू निकाल लेते हैं बिल्कुल। पहले हम साइन की बात करते हैं। साइन क्या होता है, perpendicular by H, P by H. Angle A के हिसाब से, एंगल ए के हिसाब से परपेंडिकुलर क्या होगा, बीसी होगा। परपेंडिकुलर क्या होगा, बीसी होगा। तो अगर हम साइन ऑफ एंगल ए की अगर बात करते हैं तो वो होगा बीसी बाय ए सी, और यहीं से साइन सी भी है, साइन ए होगा बी सी बाय ए सी और साइन सी होगा, साइन सी क्या होगा, साइन सी हो जाएगा ये एंगल सी, उस हिसाब से ए बी बन जाएगा परपेंडिकुलर, ए बी क्या बन जाएगा परपेंडिकुलर, और एच तो एच ही रहेगा। तो ये चीज याद रखना। सिमिलरली कॉस में चेंजेस होंगे इसके, सिमिलरली इसके कॉस में चेंजेस होंगे। तो यहां पे हम वैल्यू पुट कर दें क्या? हाँ जी बिल्कुल, sine of A value put कर दो भाई, BC divided by AC, ठीक है। ऐसे ही कॉस सी क्या होता है, बेस बाय एच, सी के रेस्पेक्ट में बेस क्या हो जाएगा, बीसी ही होगा, क्या होगा, बीसी होगा। तो ये हो गया बीसी बाय एसी प्लस में कॉस ऑफ ए कितना है, कॉस ऑफ ए हमारा था कॉस ऑफ ए, तो ये हो जाएगा A B by A C into में साइन सी, जस्ट अभी निकाल के दिखाया है, ए बी बाय ए सी। तो इसको सॉल्व करना इज नॉट मुश्किल टास्क अब। तो यहां से बी सी कितना है भाई, बी सी है एक्स, तो ये हो जाएगा एक्स बाय टू एक्स, या फिर सिंपल इसको हम बोल सकते हैं वन बाय टू, ये भी वन बाय टू प्लस में ए बी कितना है root three x, root three x divided by two, तो ये हो जाएगा root three by two into में रूट थ्री बाय टू। तो ये कितना बन गया, ये बन गया वन बाय फोर प्लस में थ्री बाय फोर, जो कि कितना आ गया फोर बाय फोर, जो कि कितना होगा वन के बराबर, जो कि किसके बराबर होगा वन के बराबर। ये चीज समझ आई सभी को, ये चीज समझ आई कैसे निकाला, साइन ए कैसे निकाला, कॉस सी कैसे निकाला, भाई एंगल से ही निकाला, सिंपल सा। भाई एंगल ए होगा तो उसके रेस्पेक्ट में परपेंडिकुलर हो जाएगा ये, अगर एंगल सी ये होगा तो उसके रेस्पेक्ट में परपेंडिकुलर हो जाएगा आपका ए बी। ठीक है, क्लियर है फंडा सभी को अच्छे तरीके से, बहुत बढ़िया। ठीक है, अब मेरे ख्याल से सेकंड पार्ट आप खुद सॉल्व कर सकते हो। क्यों? देखो simple, cos A cos C, यहां हमने सारी वैल्यूज निकाली रखी हैं, वैल्यूज निकालो और सॉल्व कर दो। क्या था क्वेश्चन? क्वेश्चन था सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट क्या था? सेकंड पार्ट था कॉस ए इंटू में कॉस सी माइनस का साइन ए साइन सी, यही था। करो सॉल्व, वैल्यू फाइंड कर दो। कॉस ए कितना है? कॉस ए आया था रूट थ्री बाई टू, ये था रूट थ्री बाई टू और ये था one by two minus sine A कितना था? साइन ए ये रहा, कितना आया था sine A B C by A C, B C कितना है? बी सी था x, x by two x, जो कि वन बाई टू था, जो कि कितना था वन बाई टू था, जो कि कितना था वन बाई टू था। तो इसको आगे सॉल्व कर सकते हैं, तो ये सिंपल कितना बन जाएगा वन बाई टू इंटू में रूट थ्री बाई टू, जो कि क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा root three by four minus root three by four, answer शून्य।
ठीक है, क्लियर हुआ सभी को? ये था आपका बेसिक क्वेश्चन जो कि आपका जब आपके एंगल्स चेंज होते हैं ट्रिग्नोमेट्री में तो उसका प्रयोग, उपयोग या फिर उसका यूज कैसे करोगे, उसका यूज कैसे करोगे आप। ठीक है, समझ आया सभी को? चलो चलो नेक्स्ट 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 आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, लिमिटेड टाइम। अब ये आ गया आपका एक और अच्छा जेन्युइन बढ़िया क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, गुड क्वेश्चन है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, देखो इस क्वेश्चन में गिवन है आपको कि O P Q, O P Q एक राइट एंगल ट्राइंगल है। कहां पे राइट एंगल ट्राइंगल है? पी पे राइट एंगल ट्राइंगल है। फिगर हमें दे ही रखी है। ये हमारा 90 डिग्री का ट्राइंगल है। ठीक है, आगे क्या बोला गया है, O Q minus P Q one centimetre है। ओ क्यू जो कि एच है माइनस क्यू पी, ये कितना है, 1 सेंटीमीटर के बराबर है। और हमें फाइंड करने के लिए बोला है sine of Q cos of Q की वैल्यू फाइंड करनी है। क्यू कहां है? क्यू है ये, ये वाला एंगल की बात हो रही है। तो देखो ना तो हमें परपेंडिकुलर पता है ना तो हमें बेस पता है। ठीक है, ना हमें परपेंडिकुलर पता है ना हमें बेस पता है। तो चलो क्या करें भाई, एक्स वाई पुट कर लेते हैं। हम लोगों ने लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल्स तो पढ़ा ही है, तो एक्स और वाई पुट कर ही लेते हैं। तो देखते हैं क्या बनता है। तो यहां पे सिर्फ हमें पता है पी ओ और वो कितना है, वो है सेवन सेंटीमीटर, जो कि क्वेश्चन में ही गिवन है। अच्छा, एक चीज सुनना और ऑब्जर्व करना, जो ओ क्यू है वो क्या है, ओ क्यू वो क्या होगा, वो ऑब्वियसली बड़ा होगा। वो क्या होगा, बड़ा होगा। किससे बड़ा होगा, पी क्यू से बड़ा होगा। वो किससे बड़ा होगा, पी क्यू से बड़ा होगा। क्यों? ट्राइंगल में जब राइट एंगल ट्राइंगल की हम बात करते हैं तो राइट एंगल ट्राइंगल का सबसे बड़ी साइड क्या होती है, हाइपोटेनस होती है। वो ऑब्वियस सी बात है बेस से भी बड़ी होगी और परपेंडिकुलर से भी बड़ी होगी, चाहे परपेंडिकुलर कोई हो बेस कोई हो, वो बड़ी ही होगी। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है ये बड़ा होगा। अच्छा, एक को हमने बोल दिया एक्स और एक को बोल दिया वाई। अब एक्स किसको ले रहे हो, वाई किसको ले रहे हो, वो भी आप पे छोड़ दिया। किसी को भी एक्स ले सकते हो, किसी को भी वाई ले सकते हो, बट ये कंडीशन याद रखना, ये कंडीशन याद रखना कि एक बड़ा होगा। ठीक है, तो यहां पे हमने बोला लेट, लेट हमने बोला कि जो ओ क्यू हम ले रहे हैं उसको चलो ले लेते हैं एक्स सेंटीमीटर। फिर दूसरा क्या हो जाएगा भाई, वाई हो जाएगा, मतलब पी क्यू कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा वाई सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमें यह भी गिवन है दोनों का डिफरेंस है वन सेंटीमीटर, दोनों का डिफरेंस कितना है वन सेंटीमीटर। तो जैसा कि हमें पता है ओ क्यू बड़ा है, ओ क्यू बड़ा है तो यहां से हमारे पास क्या आ जाएगा एक्स माइनस वाई, यहां से क्या आ जाएगा कि एक्स माइनस का y is equal to one, ये किसके बराबर है, वन के बराबर है। ठीक है, राइट एंगल ट्राइंगल की बात हो रही है और पाइथागोरस थ्योरम ना यूज हो, जब दो चीजें ना गिवन हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो यहां पे हम तीसरी दो साइड नहीं पता, दो इक्वेशन पता है, कौन सी पता है, एक तो ये पता है कि दोनों साइड्स का डिफरेंस है वन सेंटीमीटर, और तीसरी चीज क्या, दूसरी चीज क्या पता है, दूसरी चीज पता है पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस में क्या पता है कि भाई लॉन्गेस्ट साइड का स्क्वायर वो किसके बराबर होगा, रेस्ट टू साइड्स का स्क्वायर के सम के बराबर। मतलब कि ये कि जो आपका एक्स स्क्वायर होगा वो किसके बराबर होगा, वाई स्क्वायर प्लस में सेवन स्क्वायर के बराबर। क्यों? पाइथागोरस थ्योरम यही तो बोलती है कि जो आपका ओ क्यू का स्क्वायर होगा वो किसके बराबर होगा, क्यू पी प्लस में पी ओ का स्क्वायर के बराबर होगा, है ना। यही तो बोलती है हमारी पाइथागोरस थ्योरम, यही हमने यूज किया भाई। X square is equals to Y square plus seven का स्क्वायर, और एक्स माइनस वाई कितना है, वन के बराबर। यहां से हमें पता है कि x माइनस वाई है वन के बराबर, तो यहां से x की वैल्यू हम क्या पुट कर सकते हैं, y प्लस वन। X की वैल्यू क्या पुट कर सकते हैं, x की वैल्यू पुट कर सकते हैं y प्लस वन। अब यहां आप सब्स्टिट्यूशन लगाना चाहो, एलिमिनेशन लगाना चाहो, ये भी आपकी मर्जी, ठीक है, ये भी टोटली आप पे डिपेंड करता है। एलिमिनेशन भी यूज कर सकते हो, सब्स्टिट्यूशन भी यूज कर सकते हो। हम फिलहाल सब्स्टिट्यूशन यूज कर रहे हैं, जरूरी नहीं है सब्स्टिट्यूशन लगाना। आ, देखो ऐसा होता है, मैथमेटिक्स एक अकेला ऐसा सब्जेक्ट है जो कि डिफरेंट डिफरेंट मेथड से सॉल्व हो सकता है, बहुत सारे तरीके से सॉल्व हो सकता है, ठीक है। तो चलो आओ सॉल्व करते हैं। x की वैल्यू हमने पुट करी y प्लस का वन का स्क्वायर, तो x का स्क्वायर जब निकाल रहे हैं तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, तो a प्लस बी का होल स्क्वायर मेरे ख्याल से सभी बच्चे जानते होंगे, तो वो हो जाएगा वाई स्क्वायर प्लस का टू वाई प्लस का one is equals to Y square is equals to forty nine. अच्छा ये बीच में प्लस है, प्लस में फोर्टी नाइन। तो यहां से एक चीज हमें पता लगी कि वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया कैंसिल आउट, तो टू वाई की वैल्यू कितनी हो गई फोर्टी एट, तो वाई की वैल्यू कितनी हो गई ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। वाई की वैल्यू कितनी आ गई चौबीस सेंटीमीटर, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। अब हमें क्या पता था कि हमें पता था x माइनस वाई किसके बराबर है, वन के बराबर, या फिर सिंपल सा हमने अभी अभी बताया कि जो x है वो क्या है, वो है y प्लस वन, तो y की वैल्यू तो हमें पता लग गई, तो x कितना आ जाएगा पच्चीस सेंटीमीटर। Y पता है चौबीस, x पता है पच्चीस, दोनों चीजें पता लग गई। अब बात कर लेते हैं राइट एंगल ट्रायंगल की, जो हमने बताया था, जो हमें क्वेश्चन में गिवन है, ऐसा ही गिवन है, ऐसा ही कुछ गिवन है, ठीक है। थोड़ा सा वो छोटा है, ये हमने थोड़ा सा ऊंचा कर दिया, कोई बात नहीं। ये जो था ये था सेवन सेंटीमीटर के बराबर, ये आ गया आपका ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, और ये था आपका ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, जस्ट अभी अभी निकाला है, जस्ट अभी अभी निकाला है। ये ट्वेंटी फोर, ये वाई था, ये पी और ये ओ, पी ये है और ओ ये है। चेंज करते हैं पेन, ये है पी, ये है ओ और ये है आपका क्यू, पी ओ क्यू और पी एंगल 90 डिग्री था, यही था ना, पी 90 डिग्री था। क्या फाइंड करना था, देखो यहां से हमने सारी की सारी साइड्स बता दी, तीनों की तीनों साइड्स पता लगी। एक है सबसे लंबी साइड्स हाइपोटेनस 25, उसके बाद 25 के बाद ये 7 थी गिवन थी, और ये है 24, ठीक है। फाइंड करना था sine of Q cos of Q, sine of Q cos of Q, sine of angle Q वो क्या होगा, Perpendicular by H. Perpendicular क्या है, क्यू कहां है, ये है। परपेंडिकुलर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा पीओ। परपेंडिकुलर क्या होगा, PO divided by QO। तो यहां से हम वैल्यू निकाल सकते हैं। हाँ जी बिल्कुल, ये तो साइन की वैल्यू इजी तरीके से आ गई, sine of angle Q is equals to PO जो कि है 7 डिवाइडेड बाय 25। ऐसे ही आप कॉस भी निकाल सकते हो। कॉस ऑफ एंगल क्यू क्या हो जाता है, बेस बाय एच, और वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा 24 बाय 25। आया समझ? सिंपल। एक बार आपको लेंस आ गई, फिर उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकालना तो बहुत इजीली हमने आप लोगों को बता रखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ठीक है, सभी को समझ आ गया? सिंपल। इसमें इंपॉर्टेंट क्या था, इसमें इंपॉर्टेंट था साइड्स को फाइंड करना। साइड्स को फाइंड करना ही इसमें सबसे ज्यादा जरूरी था। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, कोशिश करेंगे रैप अप करने की अब। ठीक है, करें क्या आगे? हम्म, अच्छा, अब आ रहे हैं आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। अब ये टॉपिक मतलब फिनिश हो गया है, रेशियोज के रिगार्डिंग टॉपिक आप लोगों का फिनिश हो गया है। तो ये है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। और क्या ये हम, चलो नहीं होमवर्क नहीं देते, हर एक क्वेश्चन करवाने की कोशिश करेंगे। अब यहां पे जो लॉजिक यूज हो रहा है ना क्वेश्चन में, वो अब यूज करेंगे, वो बताएंगे आप लोगों को। देखो बोला क्या गया, five into tan theta minus four is equal to zero के बराबर है। मतलब five times tan of angle theta minus का 4 वो 0 है, मतलब tan ऑफ थीटा वो किसके बराबर है, फोर बाय फाइव के बराबर है। किसके बराबर है, फोर बाय फाइव के बराबर है tan ऑफ थीटा। कैसे फाइंड किया भाई, 4 इधर आ गया, 5 डिनोमिनेटर में चला गया। फाइंड क्या करना है, ये चीज फाइंड करनी है। कैसे फाइंड करें, देखो एक तो तरीका है आपका सिंपल सा एक तरीका है, tan थीटा पता है, साइन थीटा निकाल लो, कॉस थीटा निकाल लो। एक तरीका तो सिंपल है कि साइन थीटा निकाल लो, ठीक है, कॉस थीटा निकाल लो, ठीक है। और वो कैसे निकालोगे, उससे पहले आपको ये पता है कि भाई ये आपका परपेंडिकुलर बाय बेस पता है, परपेंडिकुलर पता है, बेस पता है, एच निकालो पहले, एच निकाल के साइन निकालो, कॉस निकालो, वैल्यू पुट करो, फिर उसको मल्टीप्लाई करो, फिर डिवाइड करो। इतना लंबा मेथड। एक तो तरीका ये है, बट एक और इसमें तरीका है। क्या है, जैसा कि हमने बताया था कि tan थीटा को हम किस तरीके से लिखते हैं, tan थीटा को लिखते हैं sine theta by cos theta. ठीक है, बताया था ना, याद है ना लेक्चर में, कोई सोया तो नहीं ना लेक्चर में, ये बताया था। देखो यहां पे हमने आप लोगों को इन्फॉर्म किया था, ये बत्ते को डबल स्टार भी लगाया था कि जो tan थीटा होता है उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं साइन बाय कॉस, और जो आपका कॉट होता है उसको करते हैं कॉस बाय साइन की फॉर्म में। तो ये जब हमको पता है तो हम इसको क्या कर सकते हैं, वैल्यू यूज कर सकते हैं। अब जब यूज कर सकते हैं तो ये हमने यूज किया भाई, tan थीटा क्या यूज कर लिया, साइन बाय कॉस। अब साइन बाय कॉस की जरूरत क्या है, देखो क्वेश्चन में 5 टाइम्स साइन थीटा, क्वेश्चन में क्या गिवन है, 5 टाइम साइन थीटा माइनस में four time cos theta divided by five time sine theta plus में four time cos theta given है। अब हमें क्लियरली ये तो पता लग रहा है कि tan theta sine theta by cos theta होता है और हमें tan theta की वैल्यू भी पता है। Tan theta की वैल्यू पता है तो यहां से सिंपल सा क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को क्या कर दिया, by dividing numerator and denominator by cos theta, divide कर दिया कॉस थीटा से। अच्छा कॉस थीटा से डिवाइड करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा five into tan theta minus में four divided by five time tan theta plus में फोर। अब यहां से आप लोग वैल्यू पुट कर सकते हो। कैसे हुआ डिवाइड, देखो इसको सिंपली अगर देखोगे तो ये कुछ ऐसा बनेगा, five sine theta by cos theta, ठीक है, माइनस में four cos theta by cos theta. अब साइन कॉस क्या होता है, साइन बाय कॉस होता है टेन, और ये हो जाएगा कैंसिल। अब यहां पे हमें पता है क्या टेन की वैल्यू, हाँ जी बिल्कुल अभी तो बताई थी, कहां है फोर बाय फाइव। तो जब फोर बाय फाइव वैल्यू पता है तो फोर बाय फाइव वैल्यू हम पुट करेंगे। फोर बाय फाइव जब वैल्यू पुट करेंगे तो फाइव से फाइव कट जाएगा, ये बचेगा फाइव माइनस का फोर, और यहां से four by five value put करेंगे तो ये फाइव से फाइव कट जाएगा, ये हो जाएगा फोर प्लस फोर, तो ये कितना हो गया वन बाय एट, ये कितना हो गया एक बटा आठ। तो आंसर कौन सा करेक्ट है, नहीं आंसर कहां गया क्वेश्चन, हाँ ये है tan theta कितना है फोर बाय फाइव, ठीक है four by five, okay four by five ये, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, ये देखो एक छोटा सा, देखो अगर आप लोग ध्यान नहीं देते हो तो एक छोटी सी मिस्टेक हो जाती है जो कि अभी लाइव हुई हमारे साथ। क्या हुई है देखो, यहां पे जब हमने वैल्यू पुट करी ये होगा फोर बाय फाइव, ऐसा ही होगा माइनस में फोर, फाइव से फाइव कटेगा, न्यूमरेटर क्या बनेगा फोर माइनस फोर बनेगा, क्या बनेगा फोर माइनस फोर बनेगा, और फोर माइनस फोर जीरो होता है, ठीक है। अगर थोड़ा सा आप हटोगे, ध्यान हटेगा, ऐसी मिस्टेक्स हो जाएंगी। तो डिनोमिनेटर की तो जरूरत ही नहीं है, डिनोमिनेटर चाहे कुछ आए, न्यूमरेटर तो जीरो आ रहा है और डिनोमिनेटर वैसे भी एट आएगा। तो यहां से आंसर होगा यस, आपका करेक्ट आंसर है option number C. Correct answer क्या है, ऑप्शन नंबर सी। ये था आपका टॉपिक, पहला टॉपिक जो कि फिनिश हो गया है यहाँ पे, जो कि था क्या, जो कि था आपका ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। क्या था, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। अब एक टॉपिक और आगे बढ़ते हैं और अब की बार करवाते हैं, अब करवाते हैं आपको specific angles, trigonometric ratios of some specific angles. तो स्पेसिफिक एंगल्स में अब तक हमने बात क्या करी है, अब तक हमने जो डिस्कस किया है वो रेशियोज के बारे में किया है। तो स्पेसिफिक एंगल्स किसके होंगे भाई, उसी के होंगे, साइन के, टैन के, कॉस के, कॉसिकेंट के, कॉट के, सीकेंट के, इन सब के ही होंगे। तो जो स्पेसिफिक एंगल्स आप लोगों के सिलेबस में हैं वो क्या क्या है वो मैं बता देता हूं। Thirty degree, 45 degree, 60 degree and 0 and 90 degree, ये सब आपके सिलेबस में है, ठीक है, ये सब आपके सिलेबस में है। अब टेबल कैसे याद करनी है ये आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि मैक्सिमम बच्चों को टेबल याद रहती है, मैक्सिमम बच्चों को टेबल याद रहती है। तो कैसे याद करोगे? सिंपली सॉल्व करके, ठीक है। और अच्छा एक टेक्निक और बता देते हैं, ये आपके सिलेबस में है, ये टेबल है बेसिकली, वो जो नेक्स्ट पेज पे थी वो टेबल थी। तो याद कैसे करोगे? देखो सिंपल सा तरीका है, वो हम बता देते हैं, वो कैसा है वो भी देख लेना। देखो ऐसा होता है कि जो आपका साइन थीटा होता है, ठीक है, वो स्पेसिफिकली यहां पे होगा जीरो डिग्री, ठीक है, zero, thirty, forty five, sixty and ninety degree, ठीक है, यही है। चलो ठीक है, तो sine zero zero, sine thirty one by two, sine forty five one by root two, और साइन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, और साइन नाइनटी होता है वन, साइन नाइनटी क्या होता है वन। अच्छा ये याद करने का देखो दो तरीके हैं जो हम सिखाएंगे, वो देखो ऐसा है, बनाओगे, चलो बता ही देते हैं, ठीक है, zero one two three four, ठीक है, जीरो से स्टार्ट हो रहा है, एंगल जीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो zero one two three four divided by four, four and four, फिर फोर, फिर फोर, ठीक है। उसके बाद क्या करना है सर, उसके बाद रूट लगाना है ऐसे करके, ठीक है, रूट लगाना है तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका जीरो जो कि लिखा हुआ है, ये कितना हो जाएगा वन बाई टू, ये कितना हो जाएगा वन बाई रूट टू, ये कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, ये कितना हो जाएगा वन बाई, ये हो जाएगा वन, ये कितना हो जाएगा वन। यही तो हमने लिखा है। ये चीज आपको पेपर में यूज कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, थोड़ा सा क्या है टाइम लेगी। ये टी ये आप पेपर में बनाने बैठोगे, पहले आप देखोगे, पेपर पलटाओगे, फिर देखोगे अरे अरे ये ऐसा नहीं था, अच्छा नहीं नहीं ये था, ये था, अच्छा नहीं नहीं ऐसा था, ऐसा नहीं था, ऐसा नहीं था, नहीं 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 ऐसा नहीं करना, वैसा करना है। तो ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होती है, है तरीका समझाने का, बट इससे बढ़िया तरीका है आपका कि आप सिंपली टेबल याद कर लो, ज्यादा टाइम उसमें जाएगा ही नहीं। देखो याद करने का तरीका मैं बताता हूं, sine zero zero, sine ninety one, sine zero zero, sine ninety one, sine forty five जो कि बीच में है वन बाई रूट टू, ठीक है, ये है वन बाई रूट टू, ठीक है, बाकी sixty root three by two और ये हो जाएगा वन बाई टू। अब इसको असेंडिंग ऑर्डर में याद करना, zero, one by two, one by root two, root three by two and one, ठीक है। ऐसे ही अब बनता है आपका कॉस थीटा। कॉस थीटा क्या बन जाएगा, कॉस थीटा जब जीरो डिग्री की बात होती है तो वन और नाइनटी की बात होती है तो जीरो, और थर्टी कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, ऐसे ही वन बाई रूट टू और ये हो जाता है वन बाई टू। और टेन कैसे बनेगा, टेन तो आपका sine theta by cos theta होता है, sine theta by cos theta होता है, sine theta by cos theta लगाते चलो आंसर पाते आओ।
ठीक है, आंसर पाते आओ। अब यहां पे आप लोग कर लोगे, बट जब 90 की बात होती है तो ये होता है tan 90 होता है वन बाई जीरो, जिसको हम डिनोट करते हैं नॉट डिफाइंड, जिसको हम डिफाइन नहीं कर सकते, इसलिए हम लिखते हैं नॉट डिफाइंड। ये थी याद तरीक करने का, याद करने का तरीका कि भाई ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल्स आप कैसे याद करोगे। ठीक है, अब आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल का चार्ट कि भाई sine of angle A zero degree होगा तो एंगल क्या होगा, 30 होगा तो क्या होगा, 45, 90, 60 होगा तो क्या होगा। देखो अब यहां पे मैक्सिमम बच्चों को ना कंफ्यूजन कहां आती है वो मैं बताता हूं। देखो कंफ्यूजन आती है कॉट ए में। कॉट क्या है, टेन का रेसिप्रोकल। टेन का रेसिप्रोकल तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन बाई जीरो, क्योंकि इसके डिनोमिनेटर में क्या है, वन है, तो वन बाई जीरो क्या होगा भाई, नॉट डिफाइन होगा। अच्छा tan thirty one by root three, तो टेन कॉट थर्टी कितना हो जाएगा, रूट थ्री, रेसिप्रोकल। ठीक है, ऐसे ही सीकेंट क्या होता है, सीकेंट होता है आपका कॉस का रेसिप्रोकल, साइन क्या होता है आपका कॉसिकेंट का रेसिप्रोकल। ठीक है, ऐसे आप याद कर सकते हो इनको, सिंपल तरीका, इजी वे में याद कर सकते हो। साइन कॉस याद हो गया तो टेन तो हो जाएगा। कॉट क्या होता है, टेन का रेसिप्रोकल, सीकेंट क्या होता है, कॉस का रेसिप्रोकल, और कॉसिकेंट क्या होता है, साइन का रेसिप्रोकल। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन करवाते हैं और स्क्रीन पर आपको दिख भी रहा होगा एक क्वेश्चन, इसको सॉल्व करवाते हैं ताकि आप लोगों की टेबल थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाए। ठीक है, टेबल थोड़ा सा अच्छे से बढ़िया तरीके से स्ट्रांग हो जाए, मस्त बिल्कुल झकास वाली। चलो करवाते हैं। तो यहां पे इसको करवाने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि आपकी वैल्यूज इन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यूज क्या होती हैं, स्पेसिफिक एंगल्स की वैल्यूज क्या क्या होती हैं। तो यहां हम पहले बताना चाहेंगे कि कॉस ऑफ एंगल 60 क्या होता है। भाई लिख लेते हैं, जो बच्चे को नहीं आती उसको ऐसे समझाना थोड़ा सा आसान पड़ जाता है। tan 45, ठीक है, उसके बाद क्या है, साइन 30 एंड कॉस 30। ठीक है, इतना क्लियर है, इतना सभी को क्लियर हो गया होगा कि भाई cos 30, cos 60, secant 30, tan 45, sine 30। अब अगर आपको टेबल्स ये वाली याद है तो, तो फिर आसान हो जाएगा, काम आसान बन जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं कॉस 60। कॉस 60 कितना होता है? अच्छा, मैं साइन को ना बेस मान के चलते हैं तो समझा भी देता हूं कैसे याद रखोगे। साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू, तो कॉस 60 क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू नहीं होगा, उसका उल्टा मतलब वन बाई टू, ये कितना हो जाएगा वन बाई टू। अब सीकेंट 30 की बात करते हैं। सीकेंट 30 मतलब कॉस 30 का रेसिप्रोकल। कॉस 30 कितना होता है, अभी अभी साइन 60 की बात करी, कॉस 60 की बात करिए वन बाई टू, तो कॉस थर्टी कितना होगा, root three by two, but secant है तो हो जाएगा रेसिप्रोकल, तो ये बन जाएगा टू बाई रूट का थ्री। टेन फोर्टी फाइव याद करना सबसे इजी, टेन फोर्टी फाइव बच्चों ये तो मतलब लिख लो, नोट लिख लो, ये तो ऐसे पूछना, ऐसे मतलब आप, मैं आपसे पूछूं tan forty five answer, answer one, tan forty five one, tan forty five one, सीधा याद हो गया, ठीक है। टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, वन। अब साइन का तो मेरे ख्याल से सभी बच्चों को पता होगा, sine forty five one by two, अच्छा sine sorry thirty, sine thirty one by two, sine thirty कितना होता है वन बाई टू, और कॉस थर्टी कितना हो जाएगा, अगर sine thirty one by two है तो कॉस थर्टी हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, ठीक है, ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। अब एक नई चीज यहां पे हम क्वेश्चन में देख पा रहे हैं कि चलो ये तो हमें याद है, ये तो हमने पढ़ लिया, ये तो हमने आप लोगों ने सिखा दिया, सर आप, भैया आपने बता दिया। अब ये स्क्वायर जो लगा है ये कौन सा है, ये क्या अलग चीज है। देखो ये ऐसा होता है, इसका मतलब अगर देखो जैसे सीकेंट की हम बात कर रहे हैं, सीकेंट स्क्वायर थर्टी डिग्री, इसका मतलब ये होता है कि सीकेंट थर्टी वैल्यू पुट करो फिर उसका होल स्क्वायर, मतलब कैसे रखा जाएगा, सीकेंट थर्टी भाई कितना होता है टू बाई रूट थ्री होता है, वैल्यू पुट करो, ये होगा टू बाई रूट थ्री, फिर इसका हो जाएगा स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर बाई थ्री, ये कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री। ऐसा होता है ये स्क्वायर का मतलब, ऐसे होता है इन स्क्वायर्स का मतलब। अच्छा इतना समझ आया, फिर हम इसको सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो हमने वैल्यू पुट करी तो देखो फाइव इंटू कॉस सिक्सटी कितना है one by two, one by two का स्क्वायर, देखो कॉस स्क्वायर लगा है स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वन बाई फोर, ठीक है, प्लस में four into secant square thirty, secant thirty कितना था टू बाई रूट थ्री, और उसका स्क्वायर करेंगे, फाइंड भी कर रखा है फोर बाई थ्री, ठीक है, माइनस का टेन फोर्टी फाइव वन होता है, वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, divided by sine square thirty, sine thirty कितना बताया था वन बाई टू, इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा वन बाई फोर, ठीक है। सिमिलरली कॉस थर्टी, कॉस थर्टी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, यहां लिखा है, इसका स्क्वायर करेंगे तो थ्री बाई फोर होगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई फोर। अब अगर आप डिनोमिनेटर ध्यान से ऑब्जर्व करो तो ये तो वन बन रहा है, फोर बाई फोर कितना बन रहा है वन बन रहा है, मतलब सिर्फ हमारे हिस्से ये चीज आई है फाइव बाई फोर प्लस में सिक्सटीन बाई थ्री माइनस का वन, इसे हमें सॉल्व करना है, हमारा आंसर आ गया। एलसीएम लो, सॉल्व करो, खत्म। ये हो जाएगा फिफ्टीन प्लस में सिक्सटी फोर माइनस में ट्वेल्व, इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका थ्री, माइनस करेंगे three, sixty seven, sixty seven by twelve, sixty seven by twelve, यही हो जाएगा। हाँ जी बिल्कुल यही हो जाएगा।
ठीक है, 67 बाय 12, 16 फोर जा, ओ ये एलसीएम लेंगे 12 आएगा, 3 यहाँ पे 15 बन जाएगा, ये 64 बन जाएगा और माइनस में 12 होगा। 15 को 12 से माइनस किया प्लस में 3 आएगा और 64 को प्लस 3 करेंगे तो 67 बाई 12 होगा। ये आपका हो गया आंसर, खत्म, सॉर्टेड, इजी क्वेश्चन। अब आते हैं और बढ़िया क्वेश्चंस की ओर, स्पेसिफिक एंगल्स की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। स्पेसिफिक एंगल्स को एक बार खत्म करवा देते हैं, ठीक है। चलो तो एक और क्वेश्चन लेके आए हैं आप लोगों के लिए, जो कि फिर से एक और जबरदस्त क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। फिक्र मत करो बच्चे, आप लोग आज की क्लास देख के कम से कम इतना तो हो जाएगा, आप लोग ट्रिग्नोमेट्री के सवाल करना सीख जाओगे, क्वेश्चंस करना सीख जाओगे और स्ट्रांग हो जाएगी ट्रिग्नोमेट्री, और बढ़िया तरीके से स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, if sine of angle A plus B is equal to 1 and sine of angle A minus B is equal to 1 by two, जहां पे ए प्लस बी किसके बराबर है, 0 के बराबर और 90 से छोटी या बराबर है, और हमें बोला है एंगल ए बड़ा होगा बी से। तो बच्चों देखो ऐसा है, हमने तो स्पेसिफिक एंगल्स पढ़े हैं, 0 पढ़ा है, 30 पढ़ा है, 45 पढ़ा है, 60 पढ़ा है, 90 पढ़ा है, पांच ही चीजें पढ़ी हैं, तो पांच ही चीजों का यूज करके इनको सॉल्व करेंगे। तो चलो आओ यूज करते हैं और सॉल्व करते हैं। देखो हमें गिवन था sine of angle A plus B, वो कितना है, वो है 1। अच्छा यहां से हमें याद आया, साइन की जब हम टेबल पढ़ते हैं ना, तो साइन 1 कहां होता है, 90 पे होता है, मतलब इसको हम बोल सकते हैं साइन ऑफ एंगल 90 डिग्री। इसको क्या बोल सकते हैं, साइन ऑफ एंगल 90 डिग्री। मतलब, मतलब कि ये कि sine of angle A plus B वो किसके बराबर है, 1 के बराबर है, तो साइन 90 के बराबर, 1 साइन 90 कितना होता है, 1 होता है, तो मतलब ये हो गया साइन 90। तो इसका मतलब ये हुआ, हम बोल सकते हैं ए प्लस बी जो एंगल है वो 90 डिग्री के बराबर है। वो किसके बराबर है, 90 डिग्री के बराबर। ये हमारी पहली इक्वेशन, ये हमारी क्या है, पहली इक्वेशन। अच्छा चलो ये तो हमें समझ आ गया, और ये भी सेटिस्फाई कर रहा है ये वाली कंडीशन जो कि ये बताती है जो a plus B है ना वो 0 और 90 के बीच में ही है, तो ये तो सेटिस्फाई कर रही है भाई a plus बी 90 ही है, और वो इक्वल भी बोला था। चलो आ जाओ आगे आते हैं। अच्छा उसके बाद बोला गया है कि sine of angle A minus B one by two के बराबर है, वन बाई टू के बराबर है तो कोई बात नहीं, sine of angle A minus B वो कितना गिवन है, वन बाई टू गिवन है। अब मेरे ख्याल से अब इतना सॉल्व करवाने के बाद आप लोगों को पता तो लग ही गया होगा कि भाई वन बाई टू साइन कहाँ होता है, नहीं पता तो चलो टेबल देख लो, यहां हेल्प कर देते हैं। Sine of angle one by two कहाँ है भाई, 30 पे है, मतलब जो एंगल है वो कितना हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा आपका साइन ऑफ एंगल 30 डिग्री। तो इसका कहने का अर्थ यह निकला, मतलब क्या निकला कि a माइनस बी हो गया आपका 30 डिग्री। ये बना हमारा इक्वेशन नंबर 2।
ये क्या बना, इक्वेशन नंबर टू। पहली चीज हम बोल रहे हैं फर्स्ट इक्वेशन से, a प्लस बी अगर वन के बराबर है, sine of angle A plus B one के बराबर है, तो इसका मतलब a प्लस बी 90 है, और sine of angle A minus B one by two के बराबर है, इसका मतलब है कि a माइनस बी 30 डिग्री के बराबर है। तो इनको हम एलिमिनेशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। तो हमने क्या कर दिया, simple add, a plus B कितना हो गया, 90 के बराबर हो गया। तो यहाँ पे ऐड ही करेंगे तो देखो टू ए कितना आ गया, टू ए आ गया वन ट्वेंटी, ठीक है। और एंगल ए की वैल्यू कितनी आ गई, एंगल ए की वैल्यू आ गई 60 डिग्री। एंगल ए की वैल्यू कितनी आ गई, 60। बी की वैल्यू आप नॉर्मली निकाल सकते हो, कैसे, ए प्लस बी 90 है तो बी कितना बन जाएगा, 30 डिग्री का बन जाएगा। बी कितना बन जाएगा, 30 डिग्री। तो हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था angle A and B. A कितना है 60, बी कितना है 30, ठीक है। सॉर्टेड है, क्लियर है। देखो ध्यान से, आप लोगों को यहां पे इस क्वेश्चन में साइन की table, sine of angle theta पता होना चाहिए कि भाई इस एंगल पे एंगल की वैल्यू ये होती है, इस एंगल पे एंगल की वैल्यू ये होती है, ठीक है। सॉर्टेड, क्लियर, बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा। चलो चलो स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट वाला, ठीक है। नेक्स्ट फेज पे चलते हैं क्वेश्चन के। नेक्स्ट फेज है आपका ये। अच्छा, ये अब जो क्वेश्चंस है ना, ये लगा लो आप, आ, बढ़िया बढ़िया अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस जो कि रिपीट हुए क्वेश्चंस हैं, याद रखना ये सारे रिपीट हुए क्वेश्चंस हैं। तो क्या आप लोग इसको सॉल्व करके दिखा सकते हो हमें? अच्छा, ये हम दे देते हैं आपको योरसेल्फ वाले क्वेश्चन में, ये आप ट्राई करना, ठीक है। अच्छा, इसको सॉल्व करके ना हमें कमेंट्स करना, हम कमेंट्स रीड करेंगे आपके, ठीक है। इसको सॉल्व करके हमें बताना कि भाई वैल्यू क्या आई आपकी। हम फिक्र मत करो, कमेंट्स रीड करते रहेंगे कि भाई क्या क्या वैल्यू, कौन कौन बच्चा कौन सी वैल्यू बता रहा है, ठीक है। और साइड बाय साइड लाइक जरूर करते चलना, ठीक है। ये क्वेश्चन है योरसेल्फ वाला, या बोल सकते हो आप इसको खुद अटेम्प्ट करो, ट्राई करो, करने की तो कोशिश करोगे भाई। tan थर्टी पता है कितना होता है, tan थर्टी, जब tan थर्टी ऊपर है, tan थर्टी नीचे है, सिंपल सा वैल्यू पुट करनी है, सिंप्लीफाई करना है, आपको वैल्यू बताना है। अच्छा, मेरा ये टिक लगाने का ये मतलब नहीं है कि इसका आंसर बी है, मेरा सिर्फ कहने का मतलब है ये योरसेल्फ वाला क्वेश्चन है, ये खुद आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। कर लोगे? चलो आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ते हैं आ, एक और जेन्युइन क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चंस जो लेके आए ना, मतलब बढ़िया है, क्वेश्चंस अच्छे हैं, no doubt questions are good, no doubt questions are good. ये क्वेश्चन आपका सैंपल पेपर और प्रीवियस ईयर बोर्ड पेपर में भी आया हुआ क्वेश्चन है। ये जो क्वेश्चन है ना, ये फोर स्टार, पांच में से स्टार दे रहे हैं हम इसको, तो फोर स्टार का क्वेश्चन है, फोर स्टार का क्वेश्चन है, तो इसका मतलब लगा लो क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। अगर आपको समझ आ गया तो, तो फिर मतलब आप लोगों को सम स्पेसिफिक एंगल्स का टॉपिक क्लियर है, सॉर्टेड है बढ़िया तरीके से। बट नहीं आया तो कोई बात नहीं, हम तो हैं ही, हम तो हैं ही, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो करें क्या, हाँ जी बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल करते हैं, फिक्र मत करो, करेंगे करेंगे। वेटिस वेटिस, हम्म, ओके फाइन, ठीक है ठीक है, सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं। देखो बोला क्या गया है, बोला ये गया है कि sine of angle alpha, sine of angle alpha है वन बाई टू के बराबर और कॉस ऑफ एंगल बीटा है वन बाई टू के बराबर। फिर यहां पे टेबल का यूज हुआ है, टेबल का यूज हुआ है, कोई बात नहीं। साइन ऑफ एंगल अल्फा की अगर हम बात करते हैं तो अगर वो वन बाई टू होता है तो वो साइन थर्टी पे होता है, और सिमिलरली, सिमिलरली साइन बीटा अगर वन बाई टू होता है, sorry cos beta, cos beta अगर वन बाई टू होता है तो वो कहां होता है, कॉस सिक्सटी डिग्री पे होता है। मतलब यहां से तो हम सिंपल सा ये बोल सकते हैं कि ये हमें यही दिख रहा है कि जो अल्फा होगा वो थर्टी के बराबर होगा और जो बीटा होगा वो किसके बराबर होगा, जो बीटा होगा वो किसके बराबर होगा, वो सिक्सटी के बराबर होगा। यहां से तो यही चीज पता लग रही है। तो यहां से हम सिंपल क्या बोल सकते हैं, alpha is thirty degree and beta is sixty degree. तो अल्फा प्लस बीटा फाइंड करना है, अल्फा प्लस बीटा फाइंड करना, तो अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया, अल्फा प्लस बीटा इज नाइंटी, खत्म। ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर नाइंटी करेक्ट है। हर एक टाइप का क्वेश्चन मिलेगा हमारी क्लास में आपको, ठीक है। ninety degree is the correct answer, simple. Cos alpha one by two, sine one by two कहां होता है, थर्टी पे होता है, मतलब अल्फा कितना हो गया, थर्टी डिग्री हो गया, अल्फा थर्टी हो गया, ठीक है। Cos beta one by two, beta sixty पे होता है वन बाई टू, कॉस सिक्सटी पे होता है वन बाई टू, तो बीटा कितना हो गया सिक्सटी, मतलब अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया, अल्फा पता लग गया, बीटा पता लग गया, अल्फा प्लस बीटा निकालना और भी आसान हो गया, ठीक है। अब बढ़ते हैं एक और टॉपिक की ओर, एक और लास्ट टॉपिक की ओर, और वन ऑफ द, अब यहां से आता है जहां से क्वेश्चन बनते हैं ना आपके चार मार्क्स के, यहां से बनता है आपका तीन मार्क्स का क्वेश्चन या फिर पांच मार्क्स का क्वेश्चन, तीन या पांच मार्क्स का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। पांच मार्क्स का क्वेश्चन यहां से वैसे आपका पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, बट फिर भी चांसेस यहीं से ही होते हैं कि दो से पांच मार्क्स के क्वेश्चंस आपके बने। और हाँ, ये भी याद रखना, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी यहां से चांसेस होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी यहां से बनते हैं आइडेंटिटीज से ही। ये तीन होती हैं आपकी identities, sine square of angle A plus cos square of angle A is equals to one, secant square of angle A minus tan square of angle A is equals to one. यहां याद रखना एंगल ए जो है वो 90 के बराबर नहीं होगा। क्यों 90 के बराबर नहीं होगा? क्योंकि सीकेंट 90 नॉट डिफाइन होता है। सीकेंट 90 क्या होता है? Not define. Secant 90 not define होता है या tan 90 नॉट डिफाइन होता है? ये आपका है क्वेश्चन। यहां पे हमने एक और क्वेश्चन पुट अप कर दिया आपके लिए कि tan 90 कितना होता है और सीकेंट 90 कितना होता है, ठीक है। ये आपका है क्वेश्चन, ये हमें बताना, कमेंट्स कर देना, ठीक है। इसमें कमेंट्स करना आप, देखते हैं कितने बच्चे सिंसियरली क्लास को अटेंड कर रहे हैं। <coughs> सॉरी, <coughs> सॉरी सॉरी, चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये जो आइडेंटिटीज हैं साइन की कॉस के साथ, सीकेंट की टेन के साथ, कॉसिकेंट की कॉट के साथ, ये कहां से आई, कहां से जनरेट हुई, ये अब बताते हैं। इसका प्रूफ है आपका sine square of angle A plus cos square of angle A का प्रूफ है। छोटा सा, ज्यादा बड़ा प्रूफ नहीं है, सिंपल सा, हल्के हल्के में बता देंगे इसको, सिंपली बता देंगे। देखो होता क्या है, हम अगर बात करें साइन ऑफ एंगल ए की, तो वो होता क्या है, वो होता है perpendicular by H, P by H. ऐसे ही अगर हम कॉस की बात करें, कॉस ऑफ एंगल ए की बात करें, तो वो होता है बी बाय एच। प्रूफ बता रहे हैं कि sine of square F angle A, sine square of angle A plus cos square of angle A वो वन क्यों होता है, वो समझा रहे हैं। ठीक है, sine of angle A P by H, cos of angle A B by H. तो यहां से हमें क्या पता है, हमें पता है कि sine square of angle A वो क्या हो जाएगा, पी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एच का स्क्वायर। ऐसे ही cos square of angle A क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एच का स्क्वायर। ऐड करेंगे दोनों को तो बस बन गया बात, sine square of angle A plus में cos square of angle A वो क्या हो जाएगा, पी का स्क्वायर बाय एच का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर बाय एच का स्क्वायर। डिनोमिनेटर सेम है, डिनोमिनेटर सेम है तो यहां से क्या हो जाएगा, पी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एच का स्क्वायर। पी का स्क्वायर प्लस बी का square, right angle triangle, Pythagoras theorem, H square, तो H square H square cancel, तो यहां से आपका सीधा आ जाता है, क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं sine square of angle A plus में cos square of angle A which is equal to one. अच्छा, इसका प्रूफ तो है, बाकी दो आइडेंटिटीज का प्रूफ है क्या? देखो बाकी दो आइडेंटिटीज का प्रूफ आपके सिलेबस में नहीं है, बट आप लोग सिंपली इसको समझ सकते हो कैसे हुआ, कैसे हुआ, वो हुआ, होता कैसे है वो भी समझा देता हूं। देखो ये जो आइडेंटिटी है ये वाली sine square of angle A plus में cos square of angle A is equal to one है ना, इसको एक बार आप डिवाइड कर दो कॉस स्क्वायर ए से, ठीक है, एक बार कॉस स्क्वायर ए से अगर डिवाइड करोगे तो वो क्या बन जाएगी, ये दूसरी वाली आइडेंटिटी बन जाएगी। कैसे, cos by sine tan, cos cos cancel, तो ये हो गया टेन स्क्वायर ए प्लस में one is equal to secant square A, वो जो कि यही है। अब दूसरी वाली कैसे बनी, ये तो बनी इससे, अब दूसरी वाली कैसे बनी, दूसरी भी ऐसी बनती है, मतलब उसमें आप कर दो साइन से डिवाइड, साइन स्क्वायर से, तो ये हो जाता है साइन स्क्वायर ए प्लस में cos square A divided by sine square A, जो कि क्या हो जाता है one by sine square A, जो कि आपकी दूसरी आइडेंटिटी बन जाती है, जो कि आपकी क्या बन जाती है, दूसरी आइडेंटिटी। अच्छा ये थोड़ा सा वो हो गया ना हौच पौच, तो यहां बता देते हैं।
यहां बता देते हैं, ये कुछ ऐसा होता है। कैसे? देखो ये ऐसा होता है, sine square of angle A plus में cos square of angle A is equals to one. Second वाली बता रहे हैं, डिवाइड किससे करना है, डिवाइड पहले में किया कॉस से, दूसरे में डिवाइड करना है साइन से, तो ये कुछ ऐसा हो जाता है sine square A divided by sine square A. तो यहां से जब इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाता है वन प्लस में कॉस बाय साइन क्या होता है, कॉट, तो ये क्या बन जाता है cot square of angle A is equals to cosecant square A, cosecant square of angle A. ठीक है, अब इसको आप ऐसे बोल लो या आप हाँ ऐसे ही बोल रखा है वैसे, ठीक है, यहां से ये निकल जाती है और यहां से निकल जाता है आपका ये कि tan square of angle A plus में one is equals to secant square of angle A. ठीक है, कोई आपसे पूछे कि ये दो आइडेंटिटी कहां से निकली, यहीं से निकली, मतलब समझ रहे हो, मतलब क्या है, मतलब ये है कि ये जो आइडेंटिटी है ना ये ही इंपॉर्टेंट है, बाकी तो इसी से निकली हुई है। बाकी दो जो आइडेंटिटी है ना वो पहली वाली से ही निकली है, तो अगर पहली वाली याद होगी बाकी दो तो आप डिराइव कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, समझ सकते हो, है ना। क्लियर है? बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, गुड। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब यहां से आइडेंटिटी से जो बेसिकली क्वेश्चंस बनते हैं ना, वो या तो फॉर्मुलेज पे आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस बनते हैं या फिर आपके प्रूफ वाले क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे हम बता रहे थे कि चार चार मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं या तीन मार्क्स के क्वेश्चंस यहां से बनते हैं। वो कैसे बनते हैं? वो इस तरीके के क्वेश्चंस बनेंगे जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ठीक है, ज्यादा नहीं, तीन चार क्वेश्चंस इसके भी हम करवाएंगे, बट जो करवाएंगे वो बढ़िया क्वेश्चंस होंगे, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, चलो तो क्वेश्चन स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, prove that secant of angle A into में one minus secant one minus sine A into में secant of angle A plus tan of angle A, वो वन के बराबर हमें गिवन है और हमें प्रूफ करना है कि ये होगा। ठीक है, चलो तो नो डाउट हमें लगता है कि हमारे सारे बच्चे इसको कर पाएंगे, है ना। चलो अब हम करवाते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं। सॉल्व कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है, बट नहीं कर पाओगे तो देखो स्क्रीन पर कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो कभी भी ये चीज याद रखना। चलो एक और चीज यहां पे, एक और इंपॉर्टेंट चीज बता देते हैं। एक हमेशा चीज यहां पे याद रखना क्या, कि जब प्रूफ वाले क्वेश्चंस होते हैं ना तो उसमें लेफ्ट हैंड साइड को एक साइड पकड़ लो, या तो लेफ्ट हैंड साइड को पकड़ लो या राइट हैंड साइड को पकड़ लो, एक साइड पकड़ लो और उसके बाद उसको कंप्लीटली सॉल्व कर लो। ठीक है, अच्छे से सॉल्व करो, जहां तक सॉल्व कर सकते हो वहां तक सॉल्व कर लो। ठीक है, चलो अब यहां पे बोला है prove that this is equal to one. तो यहां हमने क्या लिया भाई, लेफ्ट हैंड साइड ही सॉल्व कर सकते हैं, राइट हैंड साइड तो क्या ही सॉल्व करेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड उठाई और लेफ्ट हैंड साइड उठाने से पहले एक चीज हमने बता दी, क्या बताई, देखो बच्चों कि जो साइन ऑफ एंगल ए होता है वो होता है sine of angle A divided by cos of angle A, ठीक है। एक दूसरा, दूसरा क्या कि यहां पे जो secant of angle A use हो रहा है उसको हम बोलते हैं कॉस का रेसिप्रोकल। अब ये करने की क्या जरूरत थी, है ना, सिंपली सॉल्व तो हो ही रहा था, सॉल्व तो कर ही सकते थे, ये करने की क्या जरूरत थी। देखो ऐसा होता है जब धागा होता है ना, धागा, तो उसको हम क्या करते हैं, मांझा, सॉरी मांझा, पतंग उड़ाते हो, हर बच्चा पतंग तो उड़ाता ही होगा, तो मांझा जब उलझ जाता है तो उसको क्या करना पड़ता है, सीधा खोलना पड़ता है, ठीक है। उसी के बाद फिर हम उसे कन्नी बांधते हैं, कन्नी बांध के तभी उसको उड़ाया जाता है, ऐसे हुचके में भर के ऐसे उड़ाया जाता है। अगर वो उलझ जाएगा तो उड़ने में भी दिक्कत करेगा, हाथ भी कट सकता है उससे, उंगली भी बीच में आ सकती है, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं, उस चीज को सीधा करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस में जब थोड़ा सा उलझी हुई सिचुएशन होती है तो हमको क्या करना पड़ता है, हम लोगों को इसको थोड़ा सा खोलना पड़ता है, ठीक है, इलेबोरेट करना पड़ता है, एक्सपैंड करना पड़ता है। तो इसीलिए हमने टैन को साइन और कॉस बोला, फॉर्म में एक्सपेंड कर दिया, और सीकेंट को वन बाय कॉस की फॉर्म में एक्सपेंड कर दिया, ठीक है। तो ये चीज हम यूज करेंगे इसको सॉल्व करने में, और हमारा क्वेश्चन क्या है, स्क्रीन पर दिख रहा है। अब सीकेंट की वैल्यू डाली जाएगी वन बाय कॉस, और साइन तो देखो साइन है, टैन की वैल्यू डाली जाएगी ये डाले क्या, चलो आ जाओ। तो सीकेंट है one by cos of angle A, ठीक है, bracket one minus sine A, ठीक है, इनटू में one by cos A plus में sine A by cos A, ठीक है। इतना मेरे ख्याल से सबको समझ आ गया होगा क्योंकि वैल्यू ही पुट करी है, यहां पे हमने सिर्फ वैल्यू ही पुट करी है, ठीक है, टैन की और सीकेंट की वैल्यू पुट करी, बाकी तो जैसे का तैसा है। चलो आगे सॉल्व करें क्या, हाँ जी बिल्कुल sir, one by cos of angle A ये हो जाएगा वन माइनस का साइन ए, ठीक है, इनटू में वन प्लस का sine A divided by cos A, ऐसा हो जाएगा। इतना अब तक भी कुछ नहीं किया, अभी भी हमने एलसीएम लिया है, कॉस सेम ही है और one one plus sine A, one plus one plus sine A और वन माइनस साइन ए। अब क्या आप एक चीज यहां पे ऑब्जर्व कर पा रहे हो, एक छोटी सी चीज है ऑब्जर्वेशन के लिए, एक छोटी सी चीज है, देखना अगर आप ध्यान से देखो, one minus sine A, one plus sine A, मतलब कुछ तो सुना सुना, देखा देखा, समझा समझा सा लग रहा है, तो मैं समझा देता हूं। देखो ये है ए माइनस का बी इंटू में ए प्लस का बी, कुछ याद आया? अभी याद आ जाएगा। देखो ये होता है A square minus B square की आइडेंटिटी, जो कि होती है ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी।
अब याद आ गई होगी, ठीक है, वही हम ये चीज यहाँ पे लगा रहे हैं, ए प्लस बी और A minus B multiplication. Okay ठीक था, अच्छा था। तो चलो किसको सॉल्व करेंगे, न्यूमरेटर न्यूमरेटर पार्ट को। तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर पार्ट को जब हमने सॉल्व किया तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा one by cos of angle A, और न्यूमरेटर हमारा बन जाएगा वन का स्क्वायर जो कि वन ही होता है, माइनस का sine square A, sine square of angle A divided by cos of A, ठीक है। अच्छा दो कॉस थे तो यहां पे हम सीधा सीधा देखो दो कॉस डिनोमिनेटर में थे तो इसको हम cos square of angle A put कर सकते हैं, हाँ जी बिल्कुल। तो चलो इसको मिटाते हैं और यहां लिख देते हैं cos square of angle A, इसको लिख देते हैं cos square of angle A. अब क्या करें, अब फिर फंस गए, अब फिर फंस गए, one minus sine square of angle A divided by cos square of angle A. अब समझ नहीं आ रही चीजें, है ना, कुछ बच्चे होंगे सर अब तो फंस गए, बट यहां से अगर फिर से आप देखो जो कि आइडेंटिटी होती है sine square of angle A plus में cos square of angle A, वो क्या होती है, वो वन होती है। तो यहां से अगर हमें याद आया वन है साइन है, यहां कॉस है, तो इसको हमने क्या बोला कि cos square of angle A को हम लिख सकते हैं one minus sine square of angle A, या फिर कॉस स्क्वायर ए की जगह क्या डाल सकते हैं, one minus sine square A की जगह, कॉस स्क्वायर ए की जगह डाल सकते हैं one minus sine square A, या one minus sine square A की जगह डाल सकते हैं कॉस स्क्वायर ए। तो यहां जब हमने वैल्यू पुट करी तो आप लोगों को वैसे ही पता लग गया होगा कि ये आ गया cos square A divided by cos square A, जो कि क्या है, वन है। सॉल्व क्या कर रहे थे, left hand side, left hand side क्या आया है, वन आया है, और राइट हैंड साइड क्या है, वो भी तो वन है। तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं, यहां से बोल सकते हैं भाई ये तो आर एच एस के बराबर है। जब एल एच एस और आर एच एस क्या हो जाता है तो हम लिखते हैं एच पी, एच पी मतलब लैपटॉप नहीं, एच पी मतलब लैपटॉप नहीं, एच पी मतलब हेंस प्रूफ, एच पी मतलब हेंस प्रूफ, हो गया प्रूफ। ठीक है, आया समझ सभी को, क्लियर अच्छे तरीके से, बढ़िया बढ़िया, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, गुड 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 गुड। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब ये भी, अब जो क्वेश्चन मैं फिर से बोलता हूं, जो क्वेश्चंस हैं अच्छे क्वेश्चंस हैं, प्यारे क्वेश्चंस हैं। फिर एक और क्वेश्चन स्क्रीन पर, अब ये भी उलझा हुआ क्वेश्चन है, ये भी क्या है, उलझा हुआ क्वेश्चन है। अब जब उलझे हुए क्वेश्चंस आते हैं तो सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, सबसे अच्छा तरीका होता है उनको सुलझा लो। सुलझाएंगे कैसे, मांझे वाला एग्जाम्पल दिया था, जैसे मांझा होता है आपका, मांझे को क्या करते हैं, मांझे में जब डोर अटक जाती है या उलझ जाती है उसको हम क्या करते हैं, पहले या तो काट देते हैं। अब इसमें देखो काट तो सकते नहीं, हमें क्या करना पड़ेगा, सुलझाना पड़ेगा। अब सुलझाएंगे कैसे, कहाँ है सुलझाने वाली टर्म्स, देखो ये सुलझाने वाली टर्म्स है, टैन है कॉट है, तो उसको क्या करोगे, सिंपल टैन को साइन कॉस की फॉर्म में, कॉट को साइन कॉस की फॉर्म में। चलो आओ स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे तो देखो simple tan of angle theta है, जो कि क्या होता है, sine theta by cos theta.
आगे बढ़ते हैं, कॉट है तो कॉट की भी वैल्यू पुट कर दी जो कि टैन का रेसिप्रोकल होता है और वो हो जाता है cos theta by sine theta. ठीक है, दोनों चीजें पता है, दोनों चीजें हमने साइड में लिख दी कि हम ये यूज करने वाले हैं ताकि आप लोगों को पता रहे कि आप ये ना पूछो भैया भैया ये क्या कर दिया, ये क्या कर दिया, टैन था ये टैन को साइन कॉस में कैसे कर दिया, ये तो बड़ी गड़बड़ बात कर दी। एग्जाम्पल मांझा याद रखना, ठीक है। चलो आ जाओ करते हैं। टैन की बात करें, टैन को क्या लिखना है, टैन को लिखना है sine theta divided by cos theta, ठीक है, divided by one minus cos theta by sine theta, ठीक है, प्लस में। अच्छा याद रखना यहां हम क्या सॉल्व कर रहे हैं, left hand side, left hand side लिखना भूल गए, by taking left hand side first. Left hand side को हमने लिया तो लेफ्ट हैंड साइड का पहला पार्ट ये रहा। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं। सेकंड पार्ट क्या है, कॉट। कॉट है तो क्या हो जाएगा, cos by sine, cos theta by sine theta divided by, divided by one minus का sine theta by cos theta, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, हाँ जी सर, हाँ जी भैया बिल्कुल बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, एलसीएम ले लो, यहां एलसीएम आएगा, यहां भी एलसीएम आएगा, एलसीएम आएगा तो क्या बन जाएगा, एलसीएम आएगा तो ये ऐसा बन जाएगा। अच्छा नेक्स्ट पेज में कर ले क्या, नीचे थोड़ा सा ये बन जाएगा कुछ ऐसा, sine theta by cos theta whole divided by, ये हो जाएगा साइन थीटा माइनस का कॉस थीटा, ठीक है, डिवाइडेड बाय साइन थीटा, ठीक है, प्लस में बीच में प्लस साइन है, फिर ये हो जाएगा cos theta by sine theta, ठीक है, whole divided by cos theta minus का sine theta divided by cos theta. इतना क्लियर? इतना तो मेरे ख्याल से सबको क्लियर हो गया होगा, कुछ नहीं किया। एलसीएम यहां पे एलसीएम ले लिया, ये हो गया कॉस, ये हो गया कॉस। किस फॉर्म में करना है, इस फॉर्म में करना है, ठीक है, आरएचएस में करना है तो पहले तो एलएचएस देखते हैं, फिर आरएचएस की बात करेंगे बाद में, ठीक है। अब यहां से इस फॉर्म में कर दिया है। अब ये कुछ इस तरीके की टर्म है, कैसी टर्म है, ये कुछ ऐसा है कि A divided by B divided by C by D. अब इस डिवाइड का मतलब होता है, सॉल्व करते हैं तो ये हो जाता है A into D by C into B. मतलब इसको अगर और अच्छे तरीके से समझाएं तो यहां देखो, यहां देखो A B divided by C by D, तो इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो ये कुछ ऐसा बनता है ए बी इंटू में डी सी, मतलब जो डिनोमिनेटर और जो न्यूमरेटर, सबसे नीचे वाला डिनोमिनेटर और सबसे ऊपर वाला न्यूमरेटर, वो दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। मतलब ये और ये आपस में मल्टीप्लाई होंगे, ये और ये आपस में क्या होंगे, मल्टीप्लाई होंगे। मल्टीप्लाई होंगे तो क्या बन जाएंगे भाई, दोनों दोनों क्या है, साइन है, तो क्या बन जाएगा, साइन स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका sine square theta, sine square of angle theta into में कॉस थीटा ब्रैकेट में साइन थीटा माइनस का कॉस थीटा प्लस में cos square theta divided by sine theta into में कॉस थीटा माइनस में साइन थीटा। इतना समझ आया? सिंपल सा, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया। क्यों किया? रीजन देखो यहाँ पे a by B divided by C by D, इसका मतलब तो यही है ना, a by B divided by C by D. भाई ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अब यहां से कुछ आपको कॉमन आता दिखाई दे रहा है क्या? देखो ये चीज और ये चीज ध्यान से ऑब्जर्व करो। अच्छा बोलोगे कि नहीं नहीं ये sine theta minus cos theta है, ये क्या है, ये है cos theta minus sine theta, but है तो सेम, माइनस का ही तो डिफरेंस है। क्या है? सिर्फ माइनस का ही तो डिफरेंस है। और माइनस भी अगर हम बाहर निकालें, इसका माइनस अगर बाहर निकालें या सिंपल सा sine theta minus cos theta अगर बाहर निकालते हैं तो देखो क्या बनेगी टर्म, ये बनेगी one divided by sine theta minus का कॉस थीटा। यहां क्या बचेगी, पहली टर्म बचेगी sine square theta divided by cos theta. Cos theta minus sine theta थी, बाहर कॉमन क्या निकाला है, बाहर कॉमन निकाला है sine theta minus cos theta, मतलब यहां से माइनस बाहर आएगा, यहां से क्या आएगा, माइनस बाहर आएगा, तो ये माइनस हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा cos square theta divided by sine theta. अब थोड़ा सा आसान हो जाएगा करना, अब थोड़ा सा आसान हो जाएगा कंपैरेटिव इस वाले के, इस वाले के। अभी हम क्या कर रहे हैं भाई, सिंपल सिंपल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जितना सिंपल हो सके उतना सिंपल करने की कोशिश कर रहे हैं। हो गया सिंपल जी, बिल्कुल हो गया सिंपल। अब सॉल्व कर सकते हैं, चलो सॉल्व करते हैं। अब क्या करें, इसको तो सॉल्व करने से रहे क्योंकि ये साइन थीटा की फॉर्म है, इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे देखें क्या, एलसीएम लेके। कैसे सॉल्व करेंगे, एलसीएम लेके। और एलसीएम लेके बनेगा क्या, sine square theta cos square theta, cos और साइन। एलसीएम लेंगे तो देखो ये टर्म्स अब बन जाएंगी। अब फाइनल फेज में आ गए हम इसके, ये हो जाएगा one by sine theta minus का कॉस थीटा ब्रैकेट, ये हो जाएगा साइन क्यूब थीटा, ये क्या हो जाएगा साइन क्यूब थीटा माइनस का cos cube theta divided by sine theta cos theta divided by sine theta cos theta. अब क्या करें, अब क्या करें, sine cube theta minus cos cube theta तो हो गया, अब अब तो फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। कौन सा, क्यूब का तो कोई फॉर्मूला ही नहीं होता। नहीं होता है, होता है।
नाइन्थ क्लास में हमने क्यूब का एक फॉर्मूला पढ़ा था, कौन सा? X cube minus y cube का। वो क्या पढ़ा था? वो पढ़ा था एक्स माइनस वाई इंटू में एक्स का स्क्वायर प्लस में वाई का स्क्वायर प्लस में एक्स वाई। ऐसा याद है किसी बच्चे को? भाई x cube minus y cube is equals to x minus y into में x square plus y square plus में एक्स वाई। सर आपको क्या, भैया आपको कैसे पता लगा ये फॉर्मूला लगाएंगे? बच्चे देखो अब कुछ नहीं बचा, सॉल्व करने के लिए बची कुछ नहीं रहा, तो बचेगा एक चीज, क्या? फॉर्मूला लगाना। वो कौन सा? ये वाला। फिर तो लगाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा तो चलो आओ लगाते हैं। ये हमने किया one divided by sine theta minus cos theta, और यहां लगाया हमने फॉर्मूला। अच्छा फॉर्मूला भी लगा के दिखा देते हैं ताकि आसानी हो आपको करने में। फॉर्मूला लगाया तो ये हमने रखा साइन थीटा माइनस में कॉस थीटा, ठीक है, इसका फॉर्मूला लगा रहे हैं, ये होगा। अच्छा उसके बाद, उसके बाद होगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा प्लस में sine theta cos theta plus में साइन थीटा कॉस थीटा, यही होगा। होगा तो यही होगा, तो इसी फॉर्मूले से लगेगा भाई। ये बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये बनेगा sine theta into cos theta. चलो रखें क्या? हाँ जी बिल्कुल, वैल्यू पुट करते हैं। तो यहां हमने रखा कि साइन थीटा माइनस में कॉस थीटा, ये ब्रैकेट और फिर ब्रैकेट। हमें याद आया कि हम तो आइडेंटिटी कर रहे हैं, आइडेंटिटी में ये जो चीज होती है sine square theta plus cos square theta, ये क्या होती है? वन। ये क्या होती है? ये होती है वन। ओके, तो ये बन जाएगा वन प्लस में साइन थीटा कॉस थीटा, और डिवाइडेड में क्या हो जाएगा? डिवाइडेड में हो जाएगा साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा। अब तो मेरे ख्याल से मैक्सिमम बच्चों को पता लग गया होगा कि करना क्या है। देखो ये चीज यहां से कैंसिल आउट हो गई, ये चीज यहां से कैंसिल आउट हो गई, तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा one by sine theta cos theta plus में one by sine theta cos theta, इसके न्यूमरेटर में साइन थीटा कॉस थीटा आएगा, साइन थीटा कॉस थीटा, और ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा आपका आंसर। ये है वन बाय साइन। साइन का रेसिप्रोकल क्या होता है? साइन का रेसिप्रोकल होता है कॉसिकेंट। क्या होता है? Cosecant theta. कॉस का रेसिप्रोकल क्या होता है? उसका रेसिप्रोकल होता है सीकेंट, और ये प्लस में वन, ये क्या हो जाता है? प्लस में वन। हो गया सॉल्व, हो गया जी बिल्कुल। अरे ये तो बढ़िया तरीके से सॉल्व हो गया। ये हो गया वन, इसको सेपरेट देखो ये दोनों कैंसिल हो गए। उसके बाद क्या किया, ये दोनों जब कैंसिल हो गए तो यहां से ये टर्म्स बचेगी हमारी, ये वाली टर्म बचेगी, इसको हमने कर दिया सेपरेट। सेपरेट किया तो ये one by sine, one by cos, sine by theta, cos by theta, तो ये कितना हो जाएगा? वन बाय साइन होता है कॉसिकेंट थीटा, जो कि ये रहा। वन बाय कॉस क्या होता है? सीकेंट थीटा, और ये क्या बन गया? वन। ये क्या है हमारा लेफ्ट हैंड साइड, ये क्या है? L H S. L H S को क्या करना था? यही तो करना था, one plus secant theta into cosecant theta. ये हो गया आपका प्रूफ, यही तो आर एच एस है।
यही क्या है आपका, यही तो आरएचएस है। ठीक है, क्लियर है सभी को? वन ऑफ द एक और सबसे ज्यादा अच्छा क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, नो डाउट बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। ठीक है, चलो चलो बढ़िया बढ़िया, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, गुड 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 गुड। अब दो क्वेश्चंस और हम इसके देंगे आपको खुद से करने के लिए। ठीक है, खुद से ट्राई करने के लिए अब दो क्वेश्चंस और आएंगे आपके, जो कि आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। ये भी आप ट्राई करना योरसेल्फ, ठीक है, खुद से ट्राई करने की कोशिश करना, क्योंकि बच्चों देखो ऐसा है, हर एक क्वेश्चन वन शॉट रिवीजन में नहीं करवा सकते, क्योंकि वन शॉट होता है कंप्लीट चैप्टर की रिवीजन करवाना। ठीक है, हर एक टाइप के क्वेश्चंस करवाने बैठेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम चला जाएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन हम लेके आए थे करवाने के लिए, बट फिर भी हम आपको देंगे इसको करने के लिए। रीजन क्या है? रीजन ये है क्योंकि यही एक अकेला क्वेश्चन है जिसमें आपको बकायदा बोला गया है कि इस प्रॉपर्टी का यूज करना है। ठीक है, इस प्रॉपर्टी का बोला गया है कि यूज करना है। ठीक है, एक तो है ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन जैसे बोला था हमने दो क्वेश्चन देंगे। एक तो है ये योरसेल्फ वाला जो कि चांसेस होते हैं आने के, एक तो ये है। अब इसमें करोगे क्या, इस आइडेंटिटी का यूज करोगे। अब वो कैसे करोगे आप लोग बताना हमें कि कैसे करोगे। ठीक है, और एक और क्वेश्चन जो कि फिर से एक और ये वाला नो डाउट इजी वाला है, ये वाला इजी वाला है कंपैरेटिव टू जो इससे पहले दिया था, वो इसके कंपैरेटिव थोड़ा सा मुश्किल है, ये थोड़ा सा इजी है। यहां पे क्या लगेगा, यहां पे लगेगा ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर। ठीक है, ए प्लस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर, ये बन जाएगा sine square theta plus cos square theta. ठीक है, यहां से आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, यहां से आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये एक और वन बन जाएगा। ठीक है, फिर टू बनेगा कैसे, देखो सिंपल सा, यहां क्या होगा लॉजिकली अगर बात करें, ये बन जाएगा sine square of angle A plus में cosecant square of angle A plus में टू, प्लस में टू क्यों आएगा, प्लस में तो टू ए भी होता है, साइन और कॉसिकेंट क्या होते हैं एक दूसरे के रेसिप्रोकल्स होते हैं, तो साइन और कॉसिकेंट क्या हो गया, कैंसिल हो गया। ऐसे ही यहां पे बनेगा, यहां बनेगा आपका cos square of angle A plus में secant square of angle A plus में टू। अब प्लस में टू आ गया, ये टू बन के क्या बन जाएगा फोर, ये दोनों क्या बन जाएंगे one, four plus one five plus secant of square of angle A plus में ये बन जाएगा cosecant square of angle A. अगर आप क्वेश्चन देखो जो कि बोला क्या गया है प्रूव करने के लिए, टैन और कॉट बोला है, तो टैन और कॉट चाहिए तो यहां पे इनकी आइडेंटिटी पुट कर दो, खत्म। यहां पे इसकी आइडेंटिटी पुट करो one plus tan square theta, इसकी आइडेंटिटी पुट करो one plus cot square theta, one और वन दो वन आए, सेवन बन गया, टेन आ गया, कॉट आ गया, खत्म क्वेश्चन। ठीक है, ये भी योरसेल्फ वाला क्वेश्चन है, ट्राई करना इसको करने की। ठीक है, ट्राई करना इसको, ट्राई करना करने की। ठीक है, दो क्वेश्चन जो कि हमने बोले थे कि ये क्वेश्चन ट्राई करना करने की, तो वो हमने बता दिए। अब बढ़ते हैं एंड फेज की ओर, और, और कुछ क्वेश्चंस जो कि आपके बढ़िया ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, जो कि बढ़िया बढ़िया ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ये क्वेश्चन देखो, अब क्या होता है, मैक्सिमम बच्चे ना कंफ्यूजन हो जाती है, बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है कि सर हमारे सिलेबस में ना वो नहीं है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की प्रॉपर्टी तो नहीं है। ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की प्रॉपर्टी नहीं है, ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की प्रॉपर्टीज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें सिर्फ एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पुट करनी है और खत्म काम, ठीक है। इसमें ना तो आपको कॉस 45 की वैल्यू डालनी है, ना, ना तो कॉस 30 की डालनी है, ना कॉस 60 की डालनी है। बचा क्या? कॉस 90। और कॉस 90 कितना होता है? कॉस ऑफ 90 डिग्री वो कितना होता है? कॉस 90 होता है, बताओ बताओ, कॉस 90 होता है शून्य, जीरो। कॉस 90 कितना होता है? जीरो। देखो यहां पे टेबल जो हमने बताई थी उसमें आप लोगों को ध्यान से देखा होगा, बड़ी आगे चले गए, कॉस 90 जीरो। अब ये तो मैथमेटिकली प्रूव्ड है और मैथमेटिकली हम बहुत बार बोलते हैं कि जो हमारा कॉस है, कहां गया क्वेश्चन, ये है, हाँ ये वाला है, ओके ये रहा, जो हमारा कॉस 90 है वो जीरो हो जाएगा और कोई भी टर्म को जीरो से अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो वो क्या आती है? वो जीरो आती है। वो क्या आती है? जीरो। तो इन सब का मल्टीप्लीकेशन जीरो, इन सब का मल्टीप्लीकेशन जीरो। तो आंसर कौन सा करेक्ट? बी। आंसर कौन सा करेक्ट यहां से? B option. दो क्वेश्चंस जो लेके आए हैं, जो ये क्वेश्चंस लेके आए हैं, कुछ कुछ बच्चे यहां कंफ्यूज हो जाते हैं, लिख देते हैं भाई out of syllabus. Out of syllabus क्यों लिखते हैं? क्योंकि सर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, वन यहां 89 आएगा, टू यहां पे आपका 89 88 आएगा, तो फिर ये ना कॉम्प्लीमेंट्री 78, सॉरी 78 आएगा, तो ना कॉम्प्लीमेंट्री एंगल की प्रॉपर्टी होती है, तो ना ये हमें करवाई नहीं है, ये हमारे सिलेबस से कट गई। बट बच्चों को याद नहीं रहता कि यहाँ पे कॉस 90 भी मेंशन्ड है और किसी भी टर्म को 90 जीरो से मल्टीप्लाई करो तो वो शून्य हो जाती है। ठीक है, अब एक और, एक और थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन लेके आएंगे। एक और ट्रिकी क्वेश्चन आपके लिए है स्क्रीन पर, कहां गया, ये रहा। ठीक है, यस, ये है आज का लास्ट क्वेश्चन, ये है आपका आज का लास्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के साथ आपका वन शॉट रिवीजन ट्रिग्नोमेट्री का फिनिश हो जाएगा। ठीक है, नो डाउट मैक्सिमम बच्चों को आता होगा, बट जिसको नहीं आता होगा वो देख लो जरा स्क्रीन पर। देखो है क्या क्वेश्चन, यहां पे हमें बोल रखा है कि देखो ऐसा है कि सेकेंट की power four of angle A minus secant of secant square A, ये हमें बताना है किसके बराबर होगा। इसकी तो कोई आइडेंटिटी ही नहीं है, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं है, बट कॉमन तो ले ही सकते हैं ना। कॉमन लेंगे तो यहां से secant square of angle A बाहर और अंदर बच जाएगा secant square of angle A minus का वन। अब ये क्या कोई आइडेंटिटी होती है?
याद है? नहीं, अभी बताते हैं। देखो प्रॉप जो आइडेंटिटी होती है वो होती है secant square of angle A is equals to one plus tan square of angle A. अच्छा, तो यहां पे हमें बोला है secant square of angle A minus का वन, तो यहां से हम इसको ऐसे नहीं बना सकते, secant square of angle A minus का one is equals to tan square of angle A, बोल सकते हैं क्या? बोल सकते हैं secant square of angle A minus one is equals to tan square of angle A, बिल्कुल बोला जा सकता है। तो जब बोला जा सकता है तो इसको हम लिख देंगे secant square of angle A into में ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा tan square of angle A. कितना हो गया, tan square of angle A. अब बताओ कौन सा करेक्ट है यहां पे? अच्छा ठीक है, हाँ जी, अब इसके कंपैरेटिव देख लो कौन सा करेक्ट है आपका, बताओ बताओ। चलो ठीक है, अब यहां पे देखो, हम्म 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 देखो होगा क्या, सिंपल सी बात है, या तो इसको आप टैन में कन्वर्ट कर लो या सीकेंट में कन्वर्ट कर लो। देखो सारी की सारी टर्म्स किसमें है, टैन में है, टैन में है, टैन में है। तो यहां से हमने सिंपल सा दो लॉजिक हैं, एक तो सिंपल ये इसको कंपेयर कर लो कि भाई इसके बराबर है, दूसरा लॉजिक ये है कि यहां से secant square of angle A की वैल्यू पुट कर लो one plus tan square of angle A के बराबर। यहां से वैल्यू पुट कर लो one plus tan square of angle A, value put कर लो। यहां से हमने इसकी वैल्यू डाली थी, यहां से इसकी वैल्यू डाल दो, टैन की फॉर्म में वैल्यू पुट कर दो, आंसर वहीं खत्म हो जाएगा। या तो ये, नहीं तो एक और सही, क्योंकि मैथमेटिक्स करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। यही आया था secant square of angle A minus का वन, यहां से हमने क्या बोला कि भाई सीकेंट स्क्वायर की वैल्यू पुट कर लो, जो कि क्या है वन प्लस टेन है। तो यहां से ये है टेन स्क्वायर ए और ये कितना आ जाएगा ब्रैकेट में, ये आ जाएगा secant square is equal to one plus tan square A, one plus tan square A, जो कि कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा tan square of angle A plus में tan to the power four A. देखो एक तो ये तरीका है, मैं बोलता हूं नहीं समझ आया, लो मिटा दिया, मैंने बोला नहीं समझ आया, किसी को नहीं समझ आया, कोई बात नहीं, ये तो समझ आ गया, कहां गया, ये तो समझ आ गया। दोनों में से क्या निकाल दिया, क्वेश्चन था सीकेंट की power four of angle A minus में सीकेंट स्क्वायर ए, कॉमन निकाला सीकेंट स्क्वायर ए, अंदर बचा secant square of angle A minus का वन। क्या कर दिया, आइडेंटिटी में सीकेंट स्क्वायर ए की वैल्यू पुट कर दी, वैल्यू पुट कर दी, तो ये क्या बन गया, tan square of angle A plus tan to the power four A. तो ये क्या हो गया आंसर, खत्म। कौन सा ऑप्शन करेक्ट, यहां से हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, अच्छा यहां पे ना ये दोनों ऑप्शन इसके वैलिड हैं। यहां पे ऑप्शन में थोड़ा सा मिस्टेक है, ऑप्शन में थोड़ा सा मिस्टेक है, यहां पे आना चाहिए था दोनों माइनस आने चाहिए थे, बट ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्या बोलते हैं, प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है। तो इसमें आपको बोनस मार्क्स मिल जाते हैं, ऐसे क्वेश्चंस में भी आपको बोनस मार्क्स मिल जाते हैं, बट सॉल्यूशन सही होना चाहिए। बट क्या होना चाहिए, सॉल्यूशन सही होना चाहिए, ठीक है। चलो तो यहां करते हैं आपकी क्लास को समाप्त। यहां होता है आपकी क्लास का दी एंड। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बच्चों। लाइक एंड सब्सक्राइब करके जरूर जाना, क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना, और अगर ये चैप्टर आपको कंप्लीटली पढ़ना है, अच्छे तरीके से हर एक टॉपिक पढ़ना है तो बताना जरूर, कमेंट करके बताना, और या फिर नया चैप्टर पढ़ना है तो भी कमेंट करके बताना, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद, bye bye, tata, take care, good night. Thank you बच्चों।